हेलो नमस्कार सभी मेरे प्यारे भाई बहनों को, मैं विवेक पांडे स्वागत और अभिनंदन करता हूं आप सभी प्यारे भाई बहनों का। तो सभी को प्यारे बहनों दोपहर के लिए शुभकामनाएं। ये दाल भात चोखा वाला जो क्लास आप लोगों के बीच में मैं लेकर के आया हूं, मैंने आप लोगों से कहा था कि ये दाल भात चोखा वाली क्लास दोपहर में साथ में करिएगा एकदम, और गजब एकदम चोखो क्लास होने वाली है प्यारे विद्यार्थियों। ये महामैराथन है और आज है चौदह फरवरी, माँ सरस्वती का दिन है और मैं माँ सरस्वती के चरण वंदन करते हुए उनका लाल मैं विवेक पांडे आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं यूपी पीसीएस उत्कर्ष के चैनल पर। और आप लोगों के लिए आज के ये डेढ़ सौ प्रश्न बड़े ही ज़बरदस्त साबित होने वाले हैं। आप लोगों की भारी मांग है कि सर चैप्टर वाइज करवा दीजिए, तो साथ ही साथ ये भी बता दूं कि 16 फरवरी को अध्यायवार टॉपिक लेकर के आ रहा हूं, अध्यायवार आक्रमण लेकर के आ रहा हूं आप लोगों के लिए 16 तारीख को चैप्टर वाइज कुल छह बड़े चैप्टर, अलंकार, समास, संधि, वर्णमाला, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, कारक, विशेषण, विशेष्य, क्रिया और सर्वनाम और अव्यय, ये सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं से, इन सभी महत्वपूर्ण टॉपिक से मैं आप लोगों के बीच में प्रश्न लेकर के उपस्थित होने वाला हूं। आज का ये जो मैराथन है ये लगातार चौदह घंटे का मैराथन है। मैं आपके बीच तीन घंटे तक उपस्थिति अपनी दर्ज करवाने के लिए आया हूं और इस समय आप लोगों की अपनी जिम्मेदारी है कि UP Police Constable के लिए आप सभी जितने भी सीरियस भाई बहन हैं अधिक से अधिक संख्या में उपस्थित होकर के क्लास को शेयर कर लीजिए। एक बज चुके हैं, आप अपना भोजन भी करना शुरू कर दीजिए और मेरे साथ पढ़ना भी शुरू कर दीजिए। बस आप लोगों से इतना अनुरोध है, बीच में बातचीत नहीं। कंटेंट बहुत शानदार है, इतना डिटेल में समझाऊंगा कि आप लोगों को गारंटी है कि एकदम इधर उधर नहीं होंगे। बस शेयर कर लीजिएगा और एकदम हम लोग मचा देंगे, है ना। हाँ, एकदम मचा देंगे प्यारे विद्यार्थियों। आइए आगे चलता हूं, आगे लेकर के चलता हूं। ये आपका यूपी कांस्टेबल का सामान्य हिंदी है और जो आपकी परीक्षा में पूछे जाने वाला है, इस सामान्य हिंदी से आप लोगों को प्रश्न पूछा जाएगा। अच्छा, एक प्रश्न आप लोगों से पहले मैं डिस्कस करता हुआ चलता हूं कि हिंदी किस भाषा का शब्द है। परीक्षा का प्रश्न है, हिंदी किस भाषा का शब्द है, आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा तो बता दीजिएगा कि हिंदी फारसी भाषा का शब्द है। हिंदी किस भाषा का शब्द है? तो हिंदी फारसी भाषा का शब्द है। लगभग बारहवीं तेरहवीं सदी में मोहम्मद औफी नाम के एक व्यक्ति आते हैं, मोहम्मद औफी नाम के एक व्यक्ति आते हैं। मोहम्मद औफी ने तीन शब्दों का प्रयोग किया, हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तानी। हिंदी, हिंदू और हिंदू और हिंदुस्तानी, ये तीन शब्दों का प्रयोग किया। ये तीनों शब्द जो है, चूंकि इनका एक ग्रंथ था साहित्यनामा जो कि फारसी भाषा में लिखा गया था, चूँकि जो ये और औफी थे ये फारस के रहने वाले थे, इसलिए इनकी जो भाषा थी प्यारे वो थी फारसी। इसलिए कहा जाता है कि ये तीनों शब्द जो है हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तानी, ये किस भाषा के शब्द हैं? तो फारसी भाषा के शब्द हैं। ऐसे ही लगे हाथ एक प्रश्न और पूछ लेता हूं कि यदि मान लीजिए पूछ ले कि उर्दू किस भाषा का शब्द है, उर्दू किस भाषा का शब्द है, तो आप लोग फटाक से कमेंट करके बता दीजिए कि उर्दू किस भाषा का शब्द है, उर्दू किस भाषा का शब्द है। देखो ऐसे क्लास नहीं चल पाएगी, क्लास में संख्या अच्छी होनी चाहिए तब मैं तीन घंटे बना रहूंगा मेरे भाई। चैप्टर वाइज सीरीज आप लोगों के बीच में लेके आऊंगा, बहुत सारी चीजें लेकर के आ रहा हूं, लेकिन अब पढ़ लो चाहे कहीं से प्रश्न आएंगे यहीं से। आर ओ आर ओ में मैंने ये साबित कर दिया है यूपीपीसीएस उत्कर्ष वाले चैनल पर कि सारे के सारे प्रश्न छप्पन स्क्रीनशॉट विद्यार्थियों ने मुझे दिए हैं साठ में से, जो कि हूबहू परीक्षा में आए हैं, एक भी प्रश्न बाहर का नहीं है, सारी चीजें क्लास में पढ़ाई हुई हैं। क्लास तो क्लास, मात्र मैराथन मैराथन से पूरे क्वेश्चन फंसा दिए हैं, कोई मजाक नहीं है। तो इसी प्रकार से आप लोगों के बीच में उपस्थित हूं। अपनी संख्या एकदम पीक पे लेके जाइए, अपनी संख्या पीक पे लेके जाइए, पहुंचाइए। आपका जो आज का टारगेट है वो हजार प्लस है। यदि हजार प्लस आप लोग आज के मैराथन में लेकर के जाते हैं तो मैं 16 तारीख को सुबह सात बजे से, 16 तारीख को सुबह सात बजे से, 16 फरवरी को सुबह सात बजे से मैं आपके बीच में उपस्थित होऊंगा अध्यायवार श्रृंखला लेकर के। प्यारे अध्यायवार श्रृंखला लेकर के मैं उपस्थित होऊंगा और इस श्रृंखला के माध्यम से सभी अध्यायों का महज चार घंटे में, महज चार घंटे में मैराथन आप लोगों को करवाऊंगा। कुल 300 प्रश्न होंगे, कुल 300 प्रश्न होंगे और पूरा टॉपिक जो आप लोगों को नहीं आता उस टॉपिक को पढ़ाएंगे। ये हमारा पूरा रणनीति है। इस रणनीति को सहयोग करने के लिए अपनी संख्या बढ़ाते चलिए प्यारे। अच्छा, उर्दू किस भाषा का शब्द है? तो उर्दू तुर्की भाषा का शब्द है, टर्किश शब्द है। इसी प्रकार पूछ लेगा रिक्शा किस भाषा का शब्द है? तो रिक्शा जापानी भाषा का शब्द है। ठीक है, ऐसे ही पूछ लेगा झंपान किस भाषा का शब्द है, चाय किस भाषा का शब्द है, चीनी किस भाषा का शब्द है। अब आप लोगों को इनके उत्तर करने हैं कमेंट बॉक्स में। मैं अब अगले सवाल पर चलता हूं, आइएगा सवाल देखिए गौर से। सवाल कहता है कि नाटक साहित्य की सबसे प्राचीन विधा है, विश्व की सबसे प्राचीन संस्कृतियों में नाटक ही साहित्य विधा के रूप में मिलती है। पाश्चात्य साहित्य में अरस्तु और प्लेटो जैसे त्रासदी नाटककार मौजूद रहे हैं। भारतीय साहित्य में संस्कृति के, संस्कृत के प्राचीन साहित्य की सबसे समृद्ध विधा नाटक ही रही है। और भरत मुनि रचित नाट्यशास्त्र, मैंने आपको आचार्य भरत मुनि के नाट्यशास्त्र के बारे में बताया है, काफी कुछ बताया है कि इसी नाट्यशास्त्र में अलंकार का भी प्रयोग मिलता है। चार अलंकारों का प्रयोग नाट्यशास्त्र में मिलता है, है ना, चार अलंकार नाट्यशास्त्र के रूप में मिलता है।
तो कुल मिलाकर के मुद्दा ये है कि चार अलंकारों में से कौन से अलंकार हैं, तो उपमा, रूपक, यमक और दीपक, ये चार अलंकार हैं जो उसके अंतर्गत पाए जाते हैं। और संस्कृत साहित्य में नाटक रचना और रंगमंचीय प्रदर्शनों में काफी समृद्ध इतिहास रहा है, किंतु मध्य युग में नाटकों का प्रदर्शन क्रम ह्रास की स्थिति में पहुंचा है। जयशंकर प्रसाद ने लिखा है, मध्यकालीन भारत में जिस आतंक और अस्थिरता का साम्राज्य था, उसने यहाँ की प्राचीन रंगशालाओं को तोड़फोड़ दिया और नाटक परंपरा पूरे भारतवर्ष में अनेक नामों से व्याप्त रही है। ये उत्तर भारत में लीला, रास और नौटंकी, मध्य भारत राजस्थान में ख्याल, गुजरात में भवाई और बंगाल में जात्रा, बिहार में कीर्तनिया और अंकिया, दक्षिण में यक्षगान, महाराष्ट्र में ललित और दशावतार, ये सारे नाम हैं नाटकों के जो कि वहां पर प्रसिद्धि प्राप्त करते हैं। आइए सवाल देखिए, गद्यांश का उचित शीर्षक क्या होना चाहिए प्यारे? तो इस गद्यांश के लिए जो सर्वथा उचित शीर्षक होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? तो हमें पता चलता है कि सर्वथा उचित शीर्षक प्राचीन साहित्य या संस्कृति नहीं है, भारतीय संस्कृति भी नहीं है, भारतीय साहित्य भी नहीं है, बल्कि पूरा का पूरा अवतरण नाटक पर आधारित है और नाट्यशास्त्र पर आधारित है। तो नाटक जो है यहाँ पर चल रहा है, ठीक है ना। अगला देखिएगा, रंगशाला शब्द में कौन सा समास है? रंगशाला, रंगमंच, देखिए दो शब्द हैं आपके सामने, एक है रंगशाला और इसी से मिलता जुलता एक शब्द है गौशाला। थोड़ा सा आप पकड़ पाएंगे। तो गौशाला का मतलब क्या होता है? गाय के लिए शाला, मतलब गायों के रहने का स्थान। तो रंग के लिए शाला यानी रंग के लिए शाला, कहने का मतलब रंग के लिए यानी कि तत्पुरुष समास हो जाएगा। तत्पुरुष समास में क्या होता है? कारकों का लोप हो जाता है। अगर कारक का लोप हो जाए तो वहां पर तत्पुरुष समास हो जाता है। अगर पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य हो जाए, प्यारे ध्यान सुनिएगा, पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य हो जाए तो वहां पर क्या हो जाता है? पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होने पर वहां कर्मधारय समास हो जाता है। द्विगु समास में क्या होता है? प्रथम पद संख्यावाची हो जाता है। अगर समास का प्रथम पद क्या हो जाए? संख्यावाची हो जाए, तो पहला पद क्या हो जाएगा? संख्यावाची हो जाएगा, द्विगु समास। द्वंद्व में क्या होता है प्यारे? तो द्वंद्व में दोनों पदों की प्रधानता पाई जाती है। क्या हो जाता है?
दोनों पदों की प्रधानता पाई जाती है। जब दोनों पद प्रधान हो जाते हैं तो वहां द्वंद्व समास हो जाता है। उम्मीद करते हैं कि चारों चीजें आप समझ चुके होंगे। कहने का तात्पर्य ये है प्यारे कि रंग के लिए शाला, यानी के लिए कहने से तत्पुरुष का बोध होता है। रंग के लिए शाला, क्या? रंग के लिए शाला अर्थात रंगमंच के लिए, रंगमंच के लिए अगर मैं रंगमंच कह दूं, रंगमंच कह दूं यहीं पर, तो रंग के लिए मंच हो जाएगा। रंग के लिए मंच, रंग का अर्थ यहाँ नाटक से है, तो नाटक के लिए मंच और यहाँ पर नाटक के लिए शाला, यानी नाटक करने के लिए एक उचित स्थान की बात की जा रही है। उम्मीद करते हैं कि आप पूरी बात समझ पा रहे होंगे, लेकिन इतनी कम संख्या मजा नहीं आएगा। मैं चाहता हूं कि एक बार आप सभी प्यारे भाई बहन मिलकर के जरा सा संख्या बढ़ा दीजिए। एक बार आप प्यारे भाई बहन मिलकर के शेयर कर दीजिए, मैं भी शेयर कर देता हूं, और एक बार आप सभी प्यारे मिलकर के इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों की अपनी क्लास है प्यारे, आपके अपने भाई की क्लास है, आपकी क्लास है, और इतने बेहतरीन प्रश्न और इतने बेहतरीन व्याख्या, सबका एग्जाम्पल भी आप लोगों को दे देंगे। और जिस प्रकार से आप लोग इस कक्षा में सीख करके जाएंगे, यकीन मानिए 18 तारीख की संध्या बेला में यहाँ से बहुत सारे स्क्रीनशॉट आपको यहीं स्क्रीन पर लगा करके मैं बताऊंगा कि देखो ये सवाल उस दिन पढ़ाए थे, ये सवाल उस दिन पढ़ाए थे, ये सवाल उस दिन पढ़ाए थे। जिस प्रकार से आज आपको बता दिया जा रहा है, इसका कोई तोड़ नहीं है, क्योंकि मैं कंटेंट के लिए जाना जाता हूं प्यारे विद्यार्थियों। जो भी मेरे विद्यार्थी लाइव होंगे वो कमेंट करके बता भी देंगे कि भैया एकदम शानदार कंटेंट के लिए जाने जाते हैं। जिस प्रकार का कंटेंट आपके बीच में लेकर के आएंगे उसी प्रकार की चीज़ें आपसे एग्जामिनर पूछेगा, उससे ज़्यादा चीज़ें आपसे परीक्षक नहीं पूछ सकता है। इसलिए ध्यान दीजिएगा कि जितनी चीज़ आपको बता रहे हैं उससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला। प्यारे आगे बढ़ो, द्वंद्व समास के बारे में एक बात और बता दें। जैसे आपसे पूछ लिया जाए इकतीस, जैसे पूछ लिया जाए पच्चीस, जैसे पूछ लिया जाए बासठ, जैसे पूछ लिया जाए बयालीस, इनमें कौन सा समास है प्यारे? इनमें इनमें कौन सा समास है प्यारे? तो ध्यान रखना, इनमें इनमें कौन सा समास है? तो द्वंद्व समास है। कैसे है सर? तो दो अंकों की संख्याओं में प्यारे द्वंद्व समास होता है। दो अंकों की संख्याओं में द्वंद्व समास की मान्यता है, है ना। द्वंद्व समास कब होता है? जब दो अंकों की संख्याएं हों और वो हिंदी में लिखी हुई हों तो वहां पर द्वंद्व समास होता है, है ना। प्रियांशी बिटिया बहुत बहुत धन्यवाद। विवेक जी का एग्जाम सत्रह को है। आप सभी लोग अपने एग्जाम की तिथि भी लिख करके बताइएगा कि क्या तिथि है, किसका एग्जाम सत्रह को है और किसका एग्जाम अट्ठारह को है। प्लीज कमेंट करके बताइएगा। अट्ठारह, देखो सवाल नंबर तीन क्या कहता है, निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द का चयन करिए, उस शब्द को चुनिए जो शुद्ध नहीं है। समृद्ध, द में ध लगा है, और अस्थिरता और ह्रास।
ये सही है, ये सही है, ये भी सही है। ललित नहीं ललित होता है, है ना, ललित होता है। क्या होता है? ललित होता है, ललित होता है। यहाँ पर डी विकल्प बिल्कुल सही है प्यारे विद्यार्थियों, डी विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही साबित होता है। तो ललित शब्द जो है, ललित एक कला भी होती है और एक मूवी में ललित के आगे एक विशेषण लगा करके भी इस्तेमाल किया गया है। तो उम्मीद करते हैं कि आप आनंद लेने के ह्रास, ह्रास का क्या हो जाएगा? ह्रास मतलब किसी चीज की कमी होना, परेशान है, किसी चीज का घटक कमी हो रही है तो ह्रास है। स्थिर नहीं है तो अस्थिरता लग गया है, स्थिर में ता प्रत्यय लग गया है। कैसा शब्द है? भाववाचक है, भाववाचक संज्ञा है। देखो एकदम डिटेल में, समृद्ध, समृद्ध शब्द में समृद्धि लगा दीजिए, समृद्धि को देखा जा सकता है, समृद्ध को नहीं, तो समृद्ध भी क्या हो जाएगा? भाववाचक हो जाएगा। और नहीं नहीं, समृद्ध यहां पर विशेषण हो जाएगा, समृद्धि, समृद्ध जो है यहाँ पर विशेषण पद हो जाएगा। जब समृद्धि कर देंगे, ई प्रत्यय लगा देंगे तो भाववाचक हो जाएगा। चार नंबर देखिएगा, जानने की इच्छा वाक्यांश के लिए एक शब्द बचाइए। जिज्ञासा, जिजीविषा, जिघत्सा, जिगीसा। चार विकल्प आपके सामने हैं, मैं चारों विकल्पों पर एक एक करके आपसे बात करूंगा, आराम से समझिएगा, आराम से समझिए। जिज्ञासा, तो जिज्ञासा का मतलब होता है प्यारे जानने की इच्छा, और जानने की इच्छा रखने वाला, प्यारे ध्यान से सुनना, जानने की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? जानने की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? तो जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु कहलाता है, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु कहलाता है। और यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, जिजीविषा, तो जिजीविषा का मतलब रहता है जीवित रहने की इच्छा। जिजीविषा का क्या मतलब होता है? जीवित रहने की इच्छा। तो जीवित रहने की इच्छा क्या कहलाएगी? जिजीविषा, जीवित रहने की इच्छा। यहीं पर अगर कह देता जिजीविषु तो जीवित रहने का इच्छा रखने वाला। जिघत्सा भोजन करने की इच्छा, जिघत्सा भोजन करने की इच्छा क्या कहलाती है? जिघत्सा। यानी भोजन करने की इच्छा को जिगित्सा और भोजन करने की इच्छा रखने वाला, इसी में अगर ऐसे पूछ लेता इच्छा रखने वाला तो क्या कह देते? जिघत्सु कह देते। क्या कह देते? जिघत्सु कह देते। क्या कह देते प्यारे? जिघत्सु कह देते। जिगीसा किसे कहते हैं? जिगीसा का क्या मतलब है? जिगीसा का मतलब है जीतने यानी दमन करने की इच्छा।
जीतने या दमन करने की इच्छा, जीतने या दमन करने की इच्छा क्या कहलाती है? अगर जीतने या दमन करने की इच्छा पूछ ले तो जिगीषा, और दमन करने की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? तो जिगीसु कहलाता है। यहीं पर अगर इच्छा रखने वाला पूछ लेता तो आपका उत्तर हो जाता जिगीषु। एकदम कंटेंट आप देखिए, देखिए एक सवाल था ना, कहने के लिए सवाल कितना था? केवल एक सवाल था। उत्तर कितने निकल करके आए हैं? आपको छह प्रश्नों के उत्तर यहां पर मिल गए। जानने की इच्छा जिज्ञासा, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, दो सवाल। ध्यान सुनिए, जिजीविषा जीवित रहने की इच्छा जिजीविषा, और जीवित रहने की इच्छा रखने वाला जिज्ञा जिजीविषु, और जिघत्सा भोजन करने की इच्छा और भोजन करने की इच्छा रखने वाला जिघत्सु। और सुनिए, जिगीषा जीतने या दमन करने की इच्छा जिगीषा, जीतने या दमन करने की इच्छा रखने वाला जिगीसु। समझ में आ रहा है? संख्या बढ़ा दीजिए, जिस संख्या में आप उपस्थित हैं इसकी दुगनी संख्या में उपस्थित हो जाइए। ये आपके भाई के सम्मान का विषय है प्यारे विद्यार्थियों। इतनी मेहनत से इतना अच्छा कंटेंट देने वाले शिक्षक के लिए इतनी कम संख्या बिल्कुल लाजमी नहीं है। मैं आप लोगों से केवल एक ही छोटी सी मांग करता हूं कि अपनी संख्या बढ़ाइए। जो भी प्यारे भाई बहन हमें देख रहे हैं वो इस क्लास को सीधे अपने स्टेटस को स्टेटस में लगा लीजिए, सीधे अपने व्हाट्सएप का स्टेटस लगा लीजिए, सीधे अपने फेसबुक पर शेयर कर दीजिए, अपने जितने भी ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं सारे ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए। और इस जितने भी कंटेंट को मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूं अल्टीमेट होने वाला है, देखते चलिए। व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है प्यारे, व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है पूछ रहा है। इसके लिए आपको संज्ञाओं के बारे में समझना चाहिए कि जब मैं संज्ञा के बारे में बताता हूं तो बहुत कायदे से एक बात समझाता हूं कि जब संज्ञा की बात होती है तो ये जो ज्ञा होता है प्यारे, ये आपका संयुक्त व्यंजन कहलाता है और इसका निर्माण ज और इया से हो रहा होता है। तो ज और इया कहने से तात्पर्य ज्ञ होता है। इसको क्या कहना चाहिए? ज्ञ कहना चाहिए। यानी कि यहां पर प्यारे विद्यार्थियों इसका मतलब हो गया कि ये जो संज्ञा है, देखिए दो प्रश्न यहां से बनते हैं, रचना के आधार पर संज्ञा के भेद। ध्यान से सुनते चलिए, रचना के आधार पर संज्ञा के भेद। तो रचना के आधार पर संज्ञा के तीन भेद हैं और सामान्यतया अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर संज्ञा के भेद।
अर्थ के आधार पर संज्ञा के भेद। तो अर्थ के आधार पर संज्ञा के कुल पांच भेद होते हैं। कुल कितने भेद होते हैं? तो कुल पांच भेद होते हैं प्यारे। अब इन भेदों की यदि मैं बात करूं तो मैंने इन भेदों को दृश्य अथवा अदृश्य की कोटि में रख दिया है कि या तो ये भेद दृश्य हो सकते हैं या तो ये भेद अदृश्य हो सकते हैं। सिंपल सिंपल सी बात समझिएगा, एकदम सिंपल सिंपल सी बात समझिए कि भैया अगर मैं प्यारे विद्यार्थियों क्या कह रहा हूं कि संज्ञा या तो दृश्य होगी या अदृश्य होगी। अदृश्य संज्ञाओं के अंतर्गत केवल और केवल कौन आएगी? तो भाववाचक संज्ञा आएगी। भाववाचक संज्ञा के निर्माण की प्रक्रिया चार तरीके से। एक तो जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनेगा, एक तो जातिवाचक संज्ञा से, दूसरा सर्वनाम से, तीसरा क्रिया से, चौथा विशेषण से। इन्हीं चार चीजों से भाववाचक संज्ञाएं बनती हैं। सर दृश्य में कौन कौन आएगा? तो सरकार दृश्य में चार भाई लोग आते हैं। एक आता है आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा, आराम से समझते चलो, नोट्स बनाते चलो, इतनी गारंटी है कि कुछ अलग से नहीं पढ़ना है। दूसरा आता है जातिवाचक संज्ञा, तीसरा आपका आता है समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक और समूहवाचक। सारी संज्ञाओं के बारे में एकदम कायदे से समझ लीजिए सर कि अगर व्यक्तिवाचक संज्ञा की पहचान करनी है परीक्षा में, व्यक्तिवाचक संज्ञा की पहचान करने का क्या तरीका होगा? कि सर एक तरीका आपको जो मैं बता दे रहा हूं, कहीं पुस्तक में नहीं लिखा है, संज्ञा दृश्य हो और सदैव और सदैव के लिए एक वचन हो। संज्ञा दृश्य होने के साथ यदि सदैव एक वचन के व्यवहार से है तो उसको हम क्या मान लेते हैं, ये व्यक्तिवाचक मान लेते हैं। आप गारंटी के साथ देखिए जितनी भी व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं उनका कभी भी निश्चित तौर पर आप देख लीजिए कभी बहुवचन नहीं बनेगा। व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का कभी भी बहुवचन नहीं बन सकता है, गारंटी है। ध्यान से सुनिएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का बहुवचन नहीं बन सकता है। प्रांजल पाल जी मेरे भाई, मैं आराम से पढ़ा रहा हूं, आराम से पढ़िए, नाम हम बाद में लेंगे, अभी मैंने किसी का नाम नहीं लिया है, अभी मेरा ध्यान केवल और केवल पढ़ाने पर है, तो आप लोग पढ़िए एकदम इत्मीनान से। मैं तीन घंटे, मेरा उद्देश्य केवल कंटेंट देना है, मैं आपके बीच में तीन घंटे बना रहूंगा और डेढ़ सौ प्रश्न हैं, तो मेरा उद्देश्य है कि जहां जहां से प्रश्न है वो टॉपिक पढ़ा दिया जाए।
है कि नहीं? कितने लोग सहमत हैं जरा एक बार कमेंट करके बताइएगा, कितने प्यारे भाई बहन सहमत हैं कि सर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि जो जो टॉपिक से सवाल आ रहा है उस उस टॉपिक पर सवाल करने के साथ साथ आप जो है पूरा का पूरा मुद्दा भी डिस्कस करते चल रहे हैं, बड़ा मजा आने वाला है। अच्छा बाबू दूसरा सुनो, व्यक्तिवाचक के बाद जातिवाचक आता है। सरकार ये जातिवाचक संज्ञा की पहचान क्या है? तो सरकार जातिवाचक जो संज्ञा होती है बाबू, ये दृश्य होती है और दृश्य होने के साथ साथ बहुवचन होती है। मान लीजिए अगर एक वचन हुई तो ऐसा एक वचन जिसका बहुवचन बने, ऐसा एक वचन जिसका बहुवचन बने वही आएगा, ऐसा एक वचन जिसका बहुवचन बने वही आएगा प्यारे। ये गांठ बांध लीजिएगा, जैसे डॉक्टर का डॉक्टरों, शिक्षक का शिक्षकों, है ना, और घर का घरों, माता का माताओं, पिता का पिताओं, है इस तरह से। लेकिन जितने भी रिलेशन होते हैं ना, सारे रिलेशन जो होते हैं वो व्यक्तिवाचक होते हैं। अब तीसरा आता है बाबू तुम्हारा द्रव्यवाचक। अब द्रव्यवाचक समझना, द्रव्यवाचक किसके अंतर्गत आता है? एक तो देखो प्यारे संज्ञा दृश्य हो, दूसरा उसकी नापतौल की जा सके तो उसे हम क्या कह देते हैं? द्रव्यवाचक कह देते हैं। क्या ना की जा सके तो ध्यान रखना गिनती ना की जा सके, गिनती ना कर सके। ध्यान रखिएगा कि द्रव्यवाचक संज्ञाओं की गिनती नहीं की जा सकती है, ये अनकाउंटेबल होती हैं, इसकी गिनती नहीं कर सकते हैं सर। कैसे नहीं कर सकते सर, जरा समझिएगा कैसे नहीं कर सकते तो जरा देखिएगा। जैसे सोना, सोना चांदी, जैसे पानी, जैसे पानी, जैसे तेल, जैसे घी। आप देखिए ना, क्या आप सोना गिन सकते हैं? क्या सोना नहीं गिन सकते सर। सोने से बनी वस्तुओं को गिन सकते हैं। कैसे गिन सकते हैं सर, जरा समझाइए। हाँ सर, ऐसे गिन सकते हैं कि सोने से बनी वस्तुएं, जैसे सोने की घड़ी, सोने का कंगन, सोने का चैन, सोने की अंगूठी, लेकिन सोना नहीं गिन सकते किसी भी परिस्थिति में, है ना। हाँ, एकदम आराम से समझते चलिएगा। जैसे मान लीजिए इसकी नापतौल तो कर सकते हैं, गिनती नहीं कर सकते ना। जैसे मैंने कहा पानी, तो सर पानी गिन सकते हैं क्या? पानी गिन सकते हैं? नहीं गिन सकते, क्योंकि पानी के साथ एक संभावना है कि पानी जिस पात्र में होता है उसी का आकार ग्रहण कर लेता है। इसमें है, इसका आकार ग्रहण कर लिया है। अगर मान लीजिए पानी इस बोतल में है तो इस बोतल का आकार ग्रहण कर लेगा। अगर मान लीजिए आपके बोतल में है तो उस आकार को ग्रहण कर लेगा, बाल्टी में है तो बाल्टी का आकार ग्रहण कर लेगा। यानी अगर आप गिनते हैं तो एक बोतल पानी, दो बोतल पानी, तीन बोतल पानी, चार बोतल पानी, तो इसका मतलब आपने क्या गिना? आपने बोतल गिना, पानी नहीं गिना है प्यारे। अगर उसी बोतल से पानी खोल के गिरा दिया जाए तो आप गिनते रह जाएंगे पानी। आपने क्या किया? अगर आपने कहा कि सर बोतल में एक लीटर पानी था, तो सर एक लीटर पानी कहने से बात समझ में आती है, अगर वो गिरा भी दिया जाए तो पानी एक लीटर ही रहेगा, क्योंकि उसकी नापतौल तो कर सकते हैं और उसकी मापतौल कर सकते हैं, परंतु गिनती नहीं कर सकते। कितने प्यारे भाई बहनों ने शेयर कर दिया है, एक बार कमेंट कर दो, स्क्रीनशॉट ले लो। देखो प्यारे, इसके बाद क्या करना है, अगर मान लीजिए आपका क्या आ जाता है, समूहवाचक संज्ञा। क्या आ जाता है? समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक। सरकार समूहवाचक में क्या क्या आता है जरा कायदे से समझिएगा। समूहवाचक में क्या क्या आ जाता है, जैसे मान लीजिए परिवार, सेना, गुच्छा, श्रृंखला, मंडल, मेला, कक्षा, बाजार, टीम। इन सब का प्रयोग हम किसमें करते हैं? आमूमन समूह के अंतर्गत करते हैं। अब बताओ, ऐसे एकदम आराम आराम से समझते चलो, बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोग कर रहे हैं प्यारे, बहुत बढ़िया आप लोग कर रहे हो। उत्तर में कुछ लोगों का नाम ले लेता हूँ, मंटू जी, रमेश जी, एस एम जी, विशाल जी, प्रियंका जी, शशि जी, अनुराग जी, मीथी जी, कीर्ति जी, बबली जी, बहुत बढ़िया, आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है प्यारे। और देखो सवाल का उत्तर निकल करके आ जाएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। प्यारे आराम से बताओ सर, फल का फलों बना सकते हैं ना, फल का फलों बना सकते हैं सर, इसलिए व्यक्तिवाचक नहीं है। सुमन, सुमन कहने से यहाँ पर व्यक्तिवाचक नहीं है। देखो प्यारे, यहाँ पर ये जो सुमन है ये पुष्प का बोध कराता है, फूल का बोध कराता है, तो फूल से फूलों बना सकते हैं कि नहीं, इसलिए व्यक्तिवाचक नहीं है। अमीन से व्यक्तिवाचक नहीं होता है प्यारे, इसलिए बीकानेर कहने से प्यारे क्या हो जाएगा, बीकानेर कहने से व्यक्तिवाचक का बोध। देखो बीकानेर कहने से व्यक्तिवाचक का बोध होता है, हमको ये बताना है किससे व्यक्तिवाचक का बोध नहीं होता। देखो सुमन अगर किसी स्त्री का नाम है तो ये बहुवचन नहीं बन सकता। सर बीकानेर किसी स्थान का नाम है, ये बहुवचन नहीं बन सकता। अमीन कहने से किसका बोध होता है प्यारे, अमीन कहने से किसका बोध होता है, तो अमीन कहने से यहां पर किस बात का बोध हो रहा है, अमीन कहने से अमीना है, दरअसल ये अमीन नहीं है, अमीना है, ये भी किसी का नाम है, किसी का नाम कह दीजिए इसको। तो ये तीनों ही बहुवचन नहीं बनाए जा सकते प्यारे, बनाए ही नहीं जा सकते। बीकानेर का बीकानेरो कर सकते हो, नहीं कर सकते। सुमन का सुमनो कर सकते हो, नहीं कर सकते। अमीना को अमीनो कर सकते हो, नहीं कर सकते। हालांकि केमिस्ट्री में अमीनो एसिड होता है, परंतु यहाँ पर अमीना को अमीना रहने देते हैं। और A for Allahabad is the right answer. हमने अभी थोड़ी देर पहले आपको नियम बताया है। क्या नियम बताया है कि व्यक्तिवाचक होने की शर्त क्या है? व्यक्तिवाचक होने की शर्त है संज्ञा दृश्य हो, सदैव एक वचन हो। देख लो, कभी गलत नहीं होगा, गारंटी है। प्यारे अगला सवाल देखिएगा, छह नंबर सवाल क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से किस विकल्प में सर्वनाम और उससे संबंधित शब्दों का युग्म अशुद्ध है? सर्वनाम और उससे संबंधित युग्मों का जो जोड़ा है वो गलत है। निश्चयवाचक, संबंधवाचक, मध्यम, अन्य। प्यारे सर्वनाम की अगर मैं बात करूं तो सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं प्यारे। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। आइए जरा समझते हैं कि इन छह भेदों में कौन-कौन से भेद हैं, हम कौन-कौन से भेदों पर बातचीत कर सकते हैं। तो सर्वनामों में एक भेद है आपका पुरुषवाचक, पुरुषवाचक, दूसरा है निश्चयवाचक, फिर अनिश्चयवाचक। पुरुष, निश्चय, अनिश्चय, निजवाचक, संबंधवाचक और प्यारे प्रश्नवाचक। क्या हो जाएगा? छह भेद हो गए क्या? हाँ सर, छह भेद हो गए। अब जरा समझिएगा कि निश्चयवाचक क्या है? यह, वह। बिल्कुल तीन प्रकार के पुरुष होते हैं, उत्तम, मध्यम और अन्य पुरुष। कौन कौन से? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। प्यारे अब समझिएगा, उत्तम पुरुष कौन होता है? जो वक्ता है, बोलने वाला है, वो उत्तम पुरुष है। वक्ता यानी बोलने वाला कौन? मैं, हम। और सुन कौन रहा है? तू, तुम और आप। ये क्या हो जाएगा? मध्यम पुरुष। किसके बारे में? यह, वह, ये, वे, वो, ये सब क्या हो जाएंगे? अन्य पुरुष। निश्चयवाचक क्या करता है? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान की निश्चितता का बोध कराता है। वस्तु हमारे नजदीक है, वस्तु हमारे से दूर है, तो निश्चयवाचक। निश्चयवाचक हो जाता है यह और वह।
अनिश्चयवाचक कुछ और कोई। यहां पर समझते चलो, ये ग्राफ अगर आपने एक बार देख लिया, एक बार इस ग्राफ को नोट डाउन कर लिया तो 100% गारंटी है कि कोई सवाल आपसे छूटने वाला नहीं है, इस बात की गारंटी है। निजवाचक में आप आता है, निजवाचक में स्वयं आता है, खुद आता है, ठीक है। संबंध के साथ जो और सो का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न कौन और क्या का इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार सर्वनामों की अगर संख्या पूछ ले कि सर्वनामों की संख्या कितनी है प्यारे, तो 11। ये आपके भाई विवेक पांडे का, ये आपके भाई विवेक सर का, विवेक पांडे का पूरा कंटेंट है प्यारे। इस प्रकार से यदि आपने पढ़ा, कोई माई का लाल तुमको परीक्षा में बाहर नहीं कर पाएगा, इसकी गारंटी है। अगर इस प्रकार से पढ़ लिए हो तो कोई माई का लाल परीक्षा में बाहर नहीं कर सकता, गारंटी है। देखिए पुरुषवाचक में तीन प्रकार के पुरुष, अगर सर्वनाम में कितने पुरुष होते हैं तो सर्वनाम में तीन पुरुष होते हैं प्यारे। कौन? उत्तम, मध्यम और अन्य पुरुष। उत्तम में आता है मैं, मैं को बहुवचन बनाएंगे तो हम, और अगर मान लीजिए मध्यम पुरुष तो तू, तुम और आप। आप क्या होता है? सम्मान सूचक सर्वनाम होता है, सम्मान सूचक सर्वनाम होता है आप। और प्यारे अन्य में क्या आएगा तो हम दोनों मिलके जिसके विषय में बातचीत कर रहे हैं वो है आप, ठीक है ना। अब देखिएगा यहाँ पर क्या है, निश्चयवाचक किया हुआ ठीक है, संबंधवाचक गलत हो गया। संबंधवाचक में मैंने क्या बताया था, संबंधवाचक में क्या आता है, जो सो आता है, तो B for Bombay is the right answer. मध्यम पुरुष तू तुम आप लिखा हुआ है, अन्य पुरुष वह और वे, तो अन्य पुरुष देखिए वह भी है वे भी है, तो इसका मतलब आपको कहीं पर कुछ भी पूछेगा तो आप आंसर कर लेंगे। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट लेने के बाद कुछ भी नहीं बचेगा, ठीक है, कुछ भी नहीं बचेगा। एक बार शेयर कर लो, अगले सवाल पर चलते हैं। सब्जी में कुछ नमक डाल दीजिए, सब्जी में कुछ नमक डाल दीजिए। ये जो कुछ लिखा हुआ है ये क्या है, किस बात का बोध कराता है? ये जो कुछ लिखा हुआ है किस बात का बोध कराता है प्यारे? जल्दी से भाई, जल्दी से एक बार जल्दी से शेयर कर लो और संख्या अपना बढ़ा लीजिए, क्योंकि इस तरीके से काम नहीं चलेगा, इस तरीके से प्यारे काम नहीं चलेगा। संख्या अपनी बढ़ा लीजिए एकदम, जितनी अधिक से अधिक संख्या में आप उपस्थित हो सकते हैं उपस्थित हो जाइए। शेयर कर लीजिए एक बार क्लास को तुरंत जल्दी से मिल करके सभी प्यारे विद्यार्थी, सभी प्यारे भाई बहन मिल करके एक बार क्लास को शेयर कर लीजिए, अधिक से अधिक संख्या में उपस्थित हो जाइए, अपनी उपस्थिति बढ़ा लीजिए, ठीक है। और इस प्रश्न का उत्तर करिए। देखिए पिछले वाले पर ही है, पिछले वाले पर ही डिपेंडेंट सवाल आपसे पूछा हुआ है। कुछ नमक डाल दीजिए, कुछ क्या है, गुणवाचक तो विशेषण होता है प्यारे, और हमसे विशेषण नहीं, हमसे तो सर्वनाम की बात कर रहा है। संख्या है सर, ये विशेषण पद पूछ रहा है, और गुणवाचक विशेषण सात प्रकार से अपने गुणों का बोध कराता है। संख्यावाचक के दो भेद होते हैं, निश्चित और अनिश्चित संख्यावाचक। निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक। तो प्यारे एक बात बताओ, निश्चित संख्या के कितने भेद होते हैं? निश्चित संख्या के भी पांच भेद होते हैं प्यारे। हमसे कुछ पूछ रहा है, कुछ नमक डाल दीजिए, मापतौल की बात हो रही है। जहां पर भी प्यारे मापतौल आता है वहां पर याद करिएगा द्रव्यवाचक संज्ञा को, द्रव्यवाचक संज्ञा को, यानी गिनती यहां पर रोक दीजिएगा। C for Chandigarh is the right answer, C for Chandigarh is the right answer, है ना। C for Chandigarh is the right answer. देखो मूर्खों का यही काम है, वो अंड संड बोलते रहते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब देखो मेरे प्यारे, सार्वनामिक विशेषण का क्या मतलब होता है? सार्वनामिक विशेषण का मतलब होता है सर्वनाम के तुरंत बाद कोई संज्ञा आ जाए, सर्वनाम का के तुरंत बाद कोई संज्ञा आ जाए और उसके बाद वो उसकी विशेषता बताने लग जाए प्यारे। अगर वो उसके बाद कोई भी किसी की विशेषता बताने लग जाए तो सार्वनामिक। C for Chandigarh is the right answer. तार द्वारा सूचना मिलते ही रमेश गांव चला गया। बताओ कौन सा कारक है, यहां पर कौन सा कारक प्रयुक्त हुआ है, कौन सा कारक लगाया गया है, फटाफट से आंसर बताइए। कौन सा कारक प्रयोग में लिया गया है, आंसर बताना है फटाफट से भाई। कौन सा कारक है बताइए, बताओ प्यारे। देखिए क्या है मामला, कह रहे हैं तार द्वारा सूचना मिलते ही, तार द्वारा सूचना मिलते ही क्या कर दिया गया, रमेश गांव चला गया। तो प्यारे कर्ता कारक है, कर्ता के साथ क्या लगता है, ने लगता है। संप्रदान को या संप्रदान के लिए, कर्म, कर्ता ने कर्म को करण के साथ से या द्वारा लगता है। करण का प्रयोग कब किया जाता है? साधन के लिए किया जाता है। करण का प्रयोग हम लोग कब करते हैं प्यारे? साधन के लिए करते हैं। जैसे मान लीजिए राम ने रावण को वाणों से मारा, राम ने रावण को वाणों से मारा। समझिएगा मेरी बात को, राम ने रावण को कैसे मारा? तो वाणों से मारा। प्यारे यहाँ पर बहुत सीधा सा प्रश्न है, सीधा सा उत्तर है। पहले क्रिया पकड़ लीजिए, और दुनिया का सबसे आसान काम होता है क्रिया पकड़ना। और जैसे ही क्रिया पकड़ में आया उसी क्रिया से पूछिए कि तुमको करने वाला इंसान कौन है, मारने वाला कौन है? तो राम ने मारा। राम कौन हो गए प्यारे? कर्ता हो गए। देखो कर्ता के साथ कौन सी विभक्ति लगती है? तो बगल में तुरंत उन्हीं की विभक्ति लगी हुई है प्यारे। बात समझ में आ गई। अब देखिए दूसरा, किसको मारा? पहले तो कौन पूछ लीजिए, कौन पूछने से कर्ता का पता, किसको या क्या पूछने से, किसको या क्या पूछने से कर्म का पता, किस साधन से, किससे या किस साधन से पूछने से करण का पता, करण का पता चल जाता है। तो यहां से आप कह सकते हैं किसको मारा, कर्म को मारा। अब कर्म के साथ लगने वाली विभक्ति को भी बगल से लगी हुई है। यहां पर कर्ता की विभक्ति, यहां पर कर्म की विभक्ति। अब आप तीसरा सवाल पूछिए किससे मारा, तो बताएगा वाणों से मारा। अब यहाँ पर ये जो वाणों लगा है उसके साथ देखिए करण की विभक्ति लगी हुई है, करण की विभक्ति चिन्ह लगी हुई है, यानी वाण क्या बन गए, साधन बन गए। यानी कि समझ में आ गई बात, करण का इस्तेमाल कहाँ से होता है, साधन से होता है। करण कहाँ से प्रयोग में लिया जाता है, साधन से प्रयोग में लिया जाता है। तो आप बताएंगे कि यहाँ D for Delhi is the right answer. यहाँ तार द्वारा कहा गया है, ये साधन है। तार द्वारा मतलब पत्र के द्वारा, जो आपको पत्र मिला उसके माध्यम से आपको जानकारी मिली और आपने यहाँ पर पधारा। नौ नंबर सवाल बताइएगा, नौ नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर है। कवि पुल्लिंग शब्द का शुद्ध स्त्रीलिंग बताइए। कवि का स्त्रीलिंग, ये इतना शानदार सवाल है और परीक्षक लगातार इसको पूछता रहता है, परीक्षक इसको लगातार पूछता रहता है, है ना, परीक्षक इसको लगातार पूछता रहता है। तो बताइएगा कि कवि पुल्लिंग शब्द का शुद्ध स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा।
दो कवि का स्त्रीलिंग कवयित्री हो जाएगा, वह स्त्री जो कविता करती है उसको कवयित्री कहा जाता है, लेकिन लिखने का तरीका पता होना चाहिए। तो लिखने का तरीका है A for Allahabad is the right answer. अगर आप विकल्प ए चुनते हैं तो ठीक चुनते हैं। दस नंबर बताइएगा, कह रहे हैं कि स्त्रीलिंग शब्द बता दीजिए। तो निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द का चुनाव कर लीजिए। इनमें से एक स्त्रीलिंग शब्द है गुस्सा आया, गुस्सा आती है, वो बहुत गुस्सा आती है, नाच दिखाया जाता है, नींद आती है, कार्य किया जाता है। आपसे पूछ रहा है स्त्रीलिंग बता दीजिए। आपको लिंग पहचानने में अगर कुछ आए ना आए, क्रिया लगाना आना चाहिए। अगर आप लिंग पहचानने में क्रिया नहीं लगा पाए तो गुरु क्रिया तुम्हें लगा देगी, इसलिए तुम क्रिया लगा दो तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो अगर क्रिया तुम्हें लगाएगी तो दिक्कत होगा। दोनों में से कोई तो किसी को लगाएगा ही। तो नींद आती है, अच्छी नींद आती है, तो नींद के साथ आती क्रिया का प्रयोग किया गया है, इसलिए नींद स्त्रीलिंग है। कार्य किया जाता है, नाच दिखाया जाता है, गुस्सा आता है, इसलिए ध्यान रखिएगा यहाँ पर स्त्रीलिंग नहीं, कार्य, नाच और गुस्सा पुल्लिंग है। हाय वह चल बसा, इसमें कौन सा अव्यय है? अव्यय, अव्यय कहते ही अविकारी का बोध होता है। अव्यय कहते ही अविकारी का बोध होता है। अविकारी मतलब क्या? यानी जिस पर लिंग, वचन, कारक, काल, इन सब का प्रभाव न पड़े तो उसे ही हम लोग अविकारी कह देते हैं। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, समुच्चय है। हाय कहने से किसका बोध हो रहा है? हाय कहने से विस्मयादि बोधक का बोध हो रहा है। यहां पर विस्मय का प्रयोग किया गया है। किसका प्रयोग है प्यारे? तो यहां विस्मय है। अत्यंत हर्ष, अत्यंत हर्ष, उल्लास, दुख, इन सब की अवस्था में हम विस्मय चिन्ह का प्रयोग करते हैं। यह पूर्ण विराम जैसा होता है, पूर्ण विराम के नीचे एक बिंदी लग जाती है तो उसको विस्मय चिन्ह कहा जाता है। बारह नंबर, उप उपसर्ग का क्या मतलब है? ऊपर, पास, कठिन, तक। बताइए उप उपसर्ग का क्या मतलब होता है? उप उपसर्ग का इस्तेमाल कब किया जाता है? तो देखिए, कठिन का प्रयोग हम करते हैं दुस उपसर्ग में। दुस उपसर्ग का एक अर्थ होता है बुरा, एक अर्थ होता है कठिन। जैसे एक प्रश्न ध्यान से सुनिएगा, जैसे दुष्कर, जैसे दुस्तर, दुष्कर और दुस्तर। तो सुनिए, कठिन है तैर कर पार करना जिसे, और दुष्कर कठिन है करना जिसे। ये सवाल याद रखिएगा। उप, जैसे कहा जाए उपसर्ग, तो उप उपसर्ग का प्रयोग कहां पर किया गया है, उप का प्रयोग हमें कहां पर मिलता है, तो उप के प्रयोग के विषय में कुछ चर्चा परिचर्चा होगी। उप का प्रयोग हम लोग पास के लिए करते हैं। जैसे उपसर्ग, उप मतलब समीप हो गया, और जैसे उपधन अध्याय, उपधन अध्याय तो क्या बन जाएगा, उपधन अध्याय बराबर उपाध्याय। क्या बन जाता है, उपाध्याय बन जाता है। यानी गुरु के समीप रहकर दीक्षा लेकर दीक्षित करने वाला उपाध्याय बन जाएगा। अगला देखिएगा तेरह नंबर, हिंदी का उपसर्ग बता दीजिए। हिंदी का उपसर्ग बता दीजिए। प्यारे दो चीजें हैं हमारे पास, एक है उपसर्ग और एक है प्रत्यय। आराम आराम से समझिएगा, मैं आपके बीच में लंबे समय तक हूं और खूब इत्मीनान से समझते चलिए। एक एक मामला बहुत कीमती है गुरु और बहुत काम की बात है। उपसर्ग ये भी एक प्रकार का शब्दांश है और ये भी एक प्रकार का शब्दांश है। लगता कहाँ है, अंत में, तो ये क्या बन जाता है, शब्दांत बन जाता है। प्यारे क्या बन जाता है, शब्दांत बन जाता है, चूंकि अंत में लगता है, है ना। अब देखिए प्यारे, चूंकि एक वह शब्दांत, वह शब्दांश जो किसी शब्द के, वह शब्दांश जो किसी शब्द के आ, आगे लगकर, किसी शब्द के आगे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर दे। तथा नवीन शब्द की रचना कर दे। एवं विशेष अर्थों में प्रकट करने लग जाए, तो उसे उपसर्ग की संज्ञा दी जाती है। और यही ठीक काम यदि पीछे लगकर करने लग जाए, ध्यान दीजिएगा, यही ठीक काम पीछे लग करके करने लग जाए, जिनको दिक्कत होती है ध्यान से सुनना, प से प्रत्यय, प से पीछे, इसी को प्रीफिक्स कहते हैं और इसे सफिक्स कहते हैं। सफिक्स और प्रीफिक्स, प्री मतलब यहां पर प्रीफिक्स नहीं है, ये सफिक्स होता है, ये सफिक्स होता है अंग्रेजी का और ये प्रीफिक्स होता है, प्रीफिक्स पहले और सफिक्स बाद में। तो यहाँ पर प्यारे ये जो है पीछे लग करके और वो आगे लग करके। अब यहाँ आपको ये बताना है कि हिंदी का उपसर्ग कौन सा है। तो प्यारे यहाँ पर बताना है कि हिंदी में कितने उपसर्ग हैं, संस्कृत में कितने हैं, उर्दू में कितने हैं। यहाँ पर आपको चिर उपसर्ग जो दिख रहा है, जैसे चिरकाल तक, चिरंजीवी भवा, जीवित रहो चिरकाल तक, हमेशा अनंत काल तक। चौदह नंबर सवाल देखिएगा, चौदह नंबर सवाल क्या कहता है, अदिति, अदिति शब्द में यह प्रत्यय जोड़ने पर कौन सा शब्द बनेगा। इसमें आप क्या करिए, उठा करके यह प्रत्यय जोड़ दीजिए। अगर आप यह प्रत्यय जोड़ देंगे तो कौन सा शब्द बनेगा बताइए। तो अदिति में यह प्रत्यय जोड़ते ही क्या बन जाएगा, अदिति शब्द में जैसे ही आप यह प्रत्यय जोड़ देंगे तो नियम है कि ये उसके पूर्व वर्ण में जो है ह्रस्वीकरण का नियम लागू हो जाता है और ये कहता है कि आदित्य बन जाएगा। क्या बन जाएगा, आदित्य बन जाएगा। आदित्य का क्या अर्थ होता है, आदित्य का अर्थ होता है सूर्य। ऐसे ही एक प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, भास्कर कैसे लिखा जाता है, भास्कर शुद्ध कैसे लिखा जाता है। तो बताइएगा कि इनमें से भास्कर कैसे शुद्ध लिखा गया है। जल्दी से बता दीजिए कि भास्कर शुद्ध कैसे होगा। यहां से आपको बताना है इनमें से कौन सा भास्कर शुद्ध लिखा हुआ है। चार विकल्प है, ए बी सी डी। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा भास्कर शुद्ध लिखा हुआ है। और शेयर करते चलो प्यारे बच्चों, आप लोगों के लिए ही ये शानदार क्लास ली गई है, ध्यान रखिएगा। देखिए आप लोगों का संघर्ष ही आप लोगों को कुछ बना सकता है और मात्र तीन चार दिन आप लोगों को मेहनत करना है, ठीक है ना। और मैं पूरा का पूरा डेढ़ सौ सवाल करवाऊंगा प्यारे, डेढ़ सौ सवाल करवाऊंगा, डेढ़ सौ सवाल करवाऊंगा। अब मैं आप लोगों के बीच एकदम आराम आराम से चल रहा हूं, डेढ़ सौ सवाल करेंगे, तीन घंटे में हम लोग डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तीन घंटे में डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
और जहां स्पीड की जरूरत पड़ेगी वहां स्पीड बनाएंगे, जहां धीरे कराना होगा वहां धीरे कराएंगे। प्यारे हमारा उद्देश्य है कि आप लोग जो है आराम से खाते पीते रहिए, चाय पानी करते रहिए, बैटरी जो है चार्ज कर लीजिए, अपना जो है चार्जर लगा लीजिए, चार्जर लगा के देखिए, बस कुछ मत करिए, कहीं भी रहिए, कैसे भी पड़े रहिए, मुझे सुनते रहिए। यदि आप आराम से सुनते रहते हैं, देखते रहते हैं, मचाते रहते हैं, तो दोस्त गारंटी है कि आप कुछ परिवर्तित कर देंगे। ये जान लीजिए कि आप सब कुछ कर सकते हैं, सारी ताकतें आप ही के हाथ में है, बस बने रहिए। देखिए कौन सा भास्कर ठीक लिखा है प्यारे, तो भास्कर जो है वो ये वाला ठीक लिखा है, इसमें ये वाला सा आधा लग जाता है, यानी ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। तो भास्कर लिखा जाएगा। ए जितने लोग बता रहे हैं बिल्कुल ठीक बता रहे हैं, ए वाले विद्यार्थी ठीक है। दोपहर 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? सुनो सवाल सुनो, दोपहर 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? दोपहर 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? जल्दी से आंसर बता दीजिए। दोपहर 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? दोपहर 12 बजे का सूर्य क्या कहलाता है प्यारे? कमेंट करके बताओ। दोपहर 12 बजे का सूर्य क्या कहलाता है? दोपहर 12 बजे के सूर्य को क्या कहा जाता है? कमेंट करके बताइए फटाफट से। दोपहर 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? कोई बता सकता है तो बताए ना, एक भी आंसर सही नहीं आया है। यही पढ़े हो हैं? यही पढ़े हो गुरु? 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? दोपहर 12 बजे के सूर्य को क्या कहते हैं? तो दोपहर 12 बजे के सूर्य को मार्तंड कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे? दोपहर 12 बजे का सूर्य मार्तंड होता है। 12 बजे से पहले का समय पूर्वाह्न कहलाता है, पूर्वाह्न कहलाता है। 12 बजे से पहले का समय पूर्वाह्न और 12 बजे के बाद का समय अपराह्न कहलाता है, अपराह्न कहलाता है 12 बजे के बाद का समय। और 12 बजे का समय क्या कहलाता है? मध्याह्न कहलाता है, मध्याह्न कहलाता है। मध्याह्न क्या कहलाता है? मध्याह्न कहलाता है। दोपहर 12 बजे का सूर्य मार्तंड कहलाता है। करेक्ट, मार्तंड राइट आंसर है। याद रखना, ये सब प्रश्न परीक्षा में आएंगे। निर्लिप्त शब्द किसका पर्यायवाची है? निर्लिप्त शब्द किसका पर्यायवाची है? निर उपसर्ग लगा हुआ है, निर मतलब नहीं, लिप्त मतलब काम में लगा हुआ, लगा हुआ।
लगा हुआ और निर मतलब बिना। तो जो किसी काम में नहीं लगा हुआ है या किसी काम में लगा हुआ है, किसके लिए निर्लिप्त शब्द का प्रयोग किया जाएगा प्यारे बताइए? उदासीन, उदासीन, उदासीन व्यक्ति के लिए इसका इस्तेमाल होता है। इसी का समानार्थी होता है विरक्त, इसी के लिए विरक्त शब्द का भी प्रयोग किया जाता है। उत्थान का विलोम पूछेगा तो पतन बता देना, ठीक है ना। चलिए, पराजय शब्द के लिए विलोम बताइए, सोलह नंबर सवाल, पराजय शब्द के लिए विलोम बता दीजिए, पराजय शब्द के लिए विलोम बता दीजिए। संख्या एक हजार पार होगी, मेरा मनोबल बढ़ जाएगा और उसके बाद मैं आप लोगों के एक सुंदर सी कविता सुनाऊंगा प्यारे विद्यार्थियों, एक सुंदर सी कविता सुनाऊंगा। जैसे ही आप लोगों की संख्या एक हजार पार होगी, एक सुंदर सी कविता के साथ आपका और अपना दोनों लोगों का मनोबल बढ़ते हुए दिखाई पड़ेंगे। आ जाइए, देखिए क्या कहते हैं, पराजय, पराजय, पराजय का विलोम क्या हो जाएगा? हाँ, पराजय का अपराजय हो जाएगा, अपराजय। और जो हारा है, जो जी, जो जी, जो जिसको हराया नहीं जा सकता, अपराजित का पराजित हो जाएगा, अपराजित तो बन जाएगा पराजित, पराजित से अपराजित और अपराजय से पराजय। विजय, विजय का क्या हो जाएगा? विजय नहीं होगा प्यारे, गलत है, सी गलत है, सी गारंटी के साथ गलत है। पराजय विजय, पराजय विजय, पराजय का भी विजय होता है। देखिए पराजय का भी विजय होता है, लेकिन यहां पर हमने आपको कई बार बताया है कि शब्द जिस कोटि का है विलोम उसी कोटि का होना चाहिए। ध्यान से सुनो, शब्द जिस कोटि का है विलोम उसी कोटि का चुना जाएगा। क्या हो जाएगा प्यारे? शब्द जिस कोटि का है, प्रयास यही करिए कि विलोम उसी कोटि का चुना जाए, नहीं तो आनंद नहीं आएगा। शब्द जिस कोटि का है विलोम उसी कोटि का चुनना चाहिए। इसलिए अगर आप पराजय के लिए अपराजय चुनते हैं तो ठीक चुनते हैं और विजय नहीं चुन सकते। ध्यान दीजिए, अगर अपराजय ना होता विकल्प में तो विजय चुनते, ठीक उत्तर होता। ठीक है, समझ गए कि नहीं समझ गए? इसीलिए कह रहा हूं कि बहुत शांतिपूर्वक अच्छे से पढ़िए, है ना। चलो मेरे लाल, अब समझ में आ गया होगा। पराजय, अपराजय और अपराजित का पराजित और पराजय का विजय भी होता है। अव्यय शब्द का अर्थ अविकारी शब्द है, तो अवयव शब्द का क्या मतलब है? अवयव का क्या मतलब है? अवयव पूजा, अवयव संग्रह, ए बी दोनों, या अवयव यानी अंग। बिल्कुल मेरे भाई हंड्रेड परसेंट बताएंगे, हंड्रेड परसेंट बताएंगे। अपनी संख्या बढ़ाइए, संख्या जब एक हज़ार पहुंचेगी तभी ये आप लोगों को देखने सुनने को मिलेगा, है ना, तभी आप लोगों को ये देखने सुनने को मिलेगा। इतने आसानी से गुरुजी नहीं मिलेगा, इतनी आसानी से नहीं मिलेगा। इसके लिए प्यारे आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा शेयर करना पड़ेगा, क्लास को थोड़ा सा शेयर करना पड़ेगा, अपनी संख्या में वृद्धि करनी पड़ेगी और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अपनी उपस्थिति को दर्ज कराना पड़ेगा। संख्या कम रहेगी मज़ा नहीं आएगा प्यारे, संख्या कम रहेगी तो आनंद नहीं आएगा। आंसर करिए क्या हो जाएगा? अवयव माने अंग हो जाता है प्यारे, अवयव माने अंग हो जाता है। अर्चन और अर्जन, पूजा के लिए अर्चन शब्द का प्रयोग किया जाता है और संग्रह के लिए अर्जन शब्द का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखिएगा, अवयव अंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, है ना। हाँ, और अवयव यानी अंग होता है। जैसे हम लोग कई बार बताते हैं ना कि इसके इतने अवयव हैं, इतने भेद हैं, इतने अंग हैं, तो उसका यही मतलब हुआ। D for Delhi is the right answer है। देखिए 18 नंबर प्यारे, निम्नलिखित वाक्यों में से किस विकल्प में विराम चिन्ह संबंधी अशुद्धि है? किसमें विराम दोष लगा हुआ है? चार विकल्प है। तिलक ने कहा था स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, फिर कह रहा था स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक है। निम्नलिखित कथन पर ध्यान दीजिए। हाय मैं तो मर गया, बताइए। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, एकदम जमाए रहिए, मजा आ रहा है दोस्तों। आप लोग इसी तरह बने रहिए और बहुत आनंद के साथ हम लोग प्रश्नों को हल कर रहे हैं और एकदम शानदार दाल भात चोखा क्लास चल रही है गुरु। यहाँ पर देखो प्यारे क्या हो जाएगा, सी विकल्प गलत है। कह रहा है निम्नलिखित कथन पर ध्यान दीजिए, तो जब कभी भी निम्नलिखित कथन पर ध्यान दीजिए ऐसे कहा जाता है तो ऐसी परिस्थिति में निर्देशन चिन्ह लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है? निर्देशन चिन्ह लगाया जाता है। ये निर्देशन चिन्ह के बिना इसकी संभावना नहीं बनती। 18 के बाद 19 देखो, जब वाक्य के भीतर कोई वाक्य लाया जाए तो किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है?
वाक्य के भीतर जब किसी वाक्य को लाया जाता है ना, तो वहां पर हमेशा निर्देशन चिन्ह का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं? निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। योजक चिन्ह कुछ ऐसा दिखता है, हमेशा तब प्रयोग करते हैं दो समान अथवा विपरीत पदों के लिए। दो समान अथवा विपरीत पदों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, या विलोमार्थी शब्दों के लिए, या फिर द्वंद्व समास के तौर पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं। विवरण चिन्ह का प्रयोग कब किया जाता है? तो इस प्रकार का दिखता है विवरण चिन्ह, जब कोई बात किसी के पक्ष में कहनी हो तो वहां पर विवरण चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है। भला आगे बढ़े गुरु, अगला देखिएगा, निर्देशन हो गया। अगला देखो, कह रहे हैं सानुरोध। सानुरोध शब्द का सही संधि विच्छेद कर दीजिए। सधन अनुरोध बराबर सानुरोध हो जाएगा, यानी अनुरोध के साथ क्या हो जाएगा? सधन अनुरोध यानी अनुरोध के साथ, सधन अनुरोध, अनुरोध के साथ, है ना। चलो प्यारे, अब देखो 20 नंबर सवाल में ए बी सी डी चारों में से क्या सही है? तो प्यारे ए बी सी डी 20 नंबर में आपको बताना है। तो 20 नंबर में आपका सधन अनुरोध बराबर B for Bombay is the right answer, अनुरोध सहित अनुरोध के साथ। 21 नंबर मनोभिलाषी। पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मनोभिलाषी जो है वो शुद्ध रूप में कैसे लिखा जाएगा? मनोभिलाषी ऐसे लिखा जाएगा। तो ये शुद्ध रूप में अगर आपसे पूछ लें तो ऐसे शुद्ध होता है प्यारे। और आपसे पूछ रहा है संधि करने के लिए स्वर, वृद्धि, व्यंजन और विसर्ग। वृद्धि संधि में क्या निर्मित होता है? तो वृद्धि संधि में ऐ और औ का निर्माण होता है। व्यंजन संधि में बहुत सारी चीजें बनती हैं और यहाँ पर स्वर संधि में पांच रूप आपको पढ़ने को मिले होंगे। स्वर संधि के भैया कितने भेद होते हैं, तो पांच भेद मिले होंगे पढ़ने के लिए। यहाँ पर प्यारे आपका विसर्ग संधि बन जाएगी। विसर्ग संधि में मैंने आपको बताया है नौ चीजें बनती हैं कि विसर्ग के बाद या तो स्वर आ जाए या तो व्यंजन आ जाए, संधि कौन सी लगती है? विसर्ग संधि लगती है। अब यहाँ पर आप ये कह सकते हैं प्यारे, यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ये विसर्ग किस में बदलेगा? इस सा में। ये किस में बदलेगा? इस सा में। ये किस में बदलेगा? इस सा में। ये किस में बदलेगा?
ओ में। ये किसमें बदलेगा? तो र में। ये किसमें बदलेगा? तो आपका बदलेगा बड़ी ई में। ये किसमें बदलेगा? तो बड़ा ऊ में बदलेगा। तो ये किसमें बदलेगा प्यारे भैया? शा में, शा में, शा में, ओ में, रा में, ई में, ऊ में। और किसमें किसमें बदल जाएगा सर? और कहाँ कहाँ परिवर्तन होगा? कुल नौ परिवर्तन होते हैं। ये इसका लोप हो सकता है, ये क्या हो सकता है? अपरिवर्तित रह सकता है। क्या हो सकता है? ये अपरिवर्तित रह सकता है। तो प्यारे तीन दो पाँच दो सात दो नौ, ये नौ परिवर्तन होंगे। यहाँ विसर्ग किसमें बदल गया है? तो आपको साफ दिखाई पड़ रहा होगा कि यहाँ विसर्ग किसमें बदला है? ओ में बदला है। संधि कौन सी लग रही है? मनः धन अभिलाषा मनोभिलाषी। तो क्या बन जाएगा? मनोभिलाषी में विसर्ग संधि बन जाएगी। प्यारे एकदम अच्छे समझ में आ गया। चलिए श्रीश शब्द में समास बता दीजिए। तो समास के बारे में हम आपको बताए भी हैं कि समास क्या होता है। समास दो पदों के बीच में होता है और इसका निर्माण सम धन आस धन घई प्रत्यय के संयोग से हुआ है। सम धन आस धन घई प्रत्यय के संयोग से समास का निर्माण हुआ है। अब प्यारे एक बात बताओ, सम इसमें क्या है? सम इसमें उपसर्ग है। सम क्या है? उपसर्ग है। आस क्या है? मूल शब्द है। घई क्या है? संस्कृत का प्रत्यय है, तद्धित प्रत्यय है। अब सुनिएगा, इसमें जो सम उपसर्ग का प्रयोग मिलता है प्यारे, ये क्या बताता है? ये समास का शाब्दिक अर्थ आपसे अगर पूछ ले तो समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? संक्षिप्तीकरण। क्या होता है? संक्षिप्तीकरण। इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? संक्षिप्तीकरण। समास का शाब्दिक अर्थ होता है संक्षिप्तीकृत करना, छोटा करना, संक्षेप करना। ठीक है। कर्मधारय समास का क्या नियम है? कर्मधारय समास कहता है कि जिस समास का पहला पद विशेषण हो और दूसरा पद विशेष्य हो जाए उसे हम लोग कर्मधारय कहते हैं। दोनों पदों को त्यज कर तीसरा पद प्रधान हो जाए तो वहां पर बहुव्रीहि होता है। प्रथम पद की प्रधानता हो, अगर प्रथम पद प्रधान हो जाए तो वहां पर क्या हो जाता है? प्रथम पद की प्रधानता अव्ययी भाव समास होती है। प्रथम पद यदि उपसर्ग हो जाए तो क्या हो जाता है? प्रथम पद के उपसर्ग होने पर अव्ययी भाव समास हो जाता है। तत्पुरुष में क्या होता है? दूसरा पद प्रधान होता है। दूसरा पद प्रधान होने के साथ साथ यहाँ पर कारकों का लोप हो जाता है, कारकों का लोप हो जाता है। प्यारे अब जरा कायदे समझो और आंसर करो। श्रीश मतलब श्री के ईश अर्थात भगवान विष्णु।
और विष्णु में अगर संधि पूछ लेता ना तो व्यंजन संधि लग रही है, अड़ा में बदलना, ना को अड़ा में बदलना, विष धन नु बराबर विष्णु होता है। हमने क्लास में इसकी बड़ी अच्छे से चर्चा किया हुआ है। यहाँ पर समास में बहुव्रीहि समास लग जाएगा। जितने बच्चों ने बहुव्रीहि समास बताया है यानी बी उत्तर बताया है वो बिल्कुल ठीक बता रहे हैं, ठीक है ना। श्री के ई, श्री मतलब लक्ष्मी, ईश मतलब पति, यानी लक्ष्मी के पति। B for Bombay is the right answer. Shrish का मतलब हो जाएगा लक्ष्मी के पति। अगला देखो युद्धरत, युद्धरत में कौन सा आ, समास हो जाएगा प्यारे, बताओ जल्दी जल्दी से बताओ, बताओ बताइएगा। युद्ध में रत क्या बन जाएगा? युद्ध में रत, युद्ध में रत, युद्ध रथ। अब में रत में अपादान में पै पर लगता है, अपादान में पै पर क्या हो जाएगा? अपादान में पै पर क्या हो जाएगा? तो अपादान में पै पर बन जाएगा। संबंध में क्या हो जाएगा बाबू? संबंध में का, के, की हो जाएगा। और क्या आ जाएगा? कर्म तत्पुरुष कर्ता ने कर्म को आ जाएगा। अधिकरण में क्या आ जाएगा? अपादान से हो जाएगा, माफी चाहूंगा, अपादान से हो जाएगा, अलग होने का बोध करा जाएगा, से अलग। और इसमें आ जाएगा में, पय और पर का बोध कराएगा। तो कुल मिलाकर के युद्ध में रत यानी किसी काम में लगा हुआ, में कहाँ आया है? अधिकरण में आया है। अधिकरण क्या करता है? क्रिया के आधार का बोध कराता है प्यारे। क्या करता है प्यारे? क्रिया के आधार का बोध कराता है, क्रिया के आधार का बोध कराता है। अगला अधिकरण, नेक्स्ट देखिएगा। अब कह रहा है कि अशुद्ध शब्द चुनिए, अशुद्ध शब्द चुनिए। अशुद्ध चुनने के लिए शुद्ध पता होना चाहिए, तब तो शुद्ध। युद्ध रथ का मतलब होता है युद्ध में रत यानी युद्ध में लगा हुआ। वंदना जी, युद्धरत का मतलब होता है कि युद्ध में पूरी ताकत झोंक दिया है, युद्ध में पूरी क्षमता लगा दिया गया है, युद्ध में पूरी योग्यता का परिचय दिया गया है, उसको युद्धरत कहते हैं। अब देखो प्यारे, अब देखो निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द बताइए। अशुद्ध का मतलब क्या हो जाएगा? देखो ये है आपका विसर्ग संधि लगा हुआ है, विसर्ग संधि लगी हुई है निरोग में, निरोग में विसर्ग संधि लगी हुई है। निधन रोग बराबर निरोग बन जाएगा और निरोग प्यारे बिल्कुल सही लिखा हुआ है, बिल्कुल सही लिखा हुआ है, एकदम गलत नहीं लिखा हुआ है, हंड्रेड परसेंट सही लिखा हुआ है। अनुदित एकदम सही लिखा हुआ है, छोटा उ से बड़ा उम बनाया गया, अनुधनदित बराबर अनुदित बन जाएगा और अनुदित एकदम सही लिखा हुआ है। अभिशप्त यानी अभिश्राप मिला है जिसको, अभिशप्त का मतलब होता है कि जिसको अभिश्राप मिला है, अभिश्राप से ग्रसित अभिशप्त हो जाएगा। और ऊपर है दरिद्री, दरिद्री कोई शब्द नहीं होता बल्कि दरिद्र शब्द होता है। तो यहाँ A for Allahabad is the right answer. अगला सवाल 25 नंबर क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन करिए। क्या करना है प्यारे, अशुद्ध का चयन करना है, आपको अशुद्ध बताना है। ये मेरे पिताजी हैं, जो कुछ मेरा है सब आपका है, उनके हाथ में जो कलम है वह मेरी है, मोहन आप आकर क्षमा मांगेगा। आपको वाक्य की शुद्धियां पकड़ना है। देखिए एक वाक्य में क्या क्या दोष है उसको ठीक करते हैं। कह रहे हैं कि ये मेरे पिताजी हैं, ये ठीक लिखा है भाई, जो कुछ मेरा है सब आपका है, ठीक है, बीच में कॉमा भी लगाया है इसलिए ठीक है। उसके हाथ में जो कलम है वह मेरी है, बात को पूरा किया गया ठीक तरीके से। क्षमा मांगेगा, मोहन आप आकर क्षमा मांगेगा। यहां पर मोहन आप आकर क्षमा मांगेगा लिखा हुआ है, मोहन स्वयं आकर क्षमा मांगेगा। यहां पर आप आकर नहीं, स्वयं आकर क्षमा मांगेगा। सर्वनाम का दोष है, सर्वनाम दोष है इसमें, इसमें सर्वनाम रूपी दोष लगा हुआ है और सर्वनाम दोष के साथ साथ इसमें प्यारे आपका सर्वनाम दोष के साथ जो है आ, इसमें निजवाचक सर्वनाम का दोष लगा हुआ है, ठीक है ना। D for Delhi is the right answer for question number 25। प्यारे विद्यार्थियों, आप लोगों के लिए चूंकि आज बसंत पंचमी है, आज बसंत पंचमी है, माँ सरस्वती का दिन है, तो मैं चाहता हूं कि आप लोगों के लिए उत्कर्ष परिवार की एक नई पहल से आप लोगों को जोड़ा जाए। केवल पहले 5000 विद्यार्थियों के लिए, जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे साथ किसी भी कोर्स में इनरोल्ड हैं या नहीं हैं, उन सभी विद्यार्थियों को आज विद्या दिवस के दिन यानी उत्कर्ष परिवार के साथ आप विद्या दिवस मना सकते हैं। करना क्या होगा विद्या दिवस मनाने के लिए? विद्या की देवी माँ सरस्वती के प्राकट्य दिवस पर, चूंकि आज बसंत पंचमी है, तो आपको 25% का डिस्काउंट मिल रहा है अलग से। जो डिस्काउंट मिलता है वो तो मिलता ही है, और अलग से 25% आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है। ये 25% डिस्काउंट आपको कब मिलेगा? जब आप कोर्स में इनरोल करेंगे और Basant B A S A N T Basant जो है आप कोड लगा देंगे, तो जैसे ही ये कूपन कोड लगाएंगे आप लोगों को निश्चित तौर पर 25% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप हमारे साथ किसी भी कोर्स में, चाहे एसएससी में, चाहे यूपीपीसीएस में, चाहे यूपीएससी में, चाहे यूपीपी में, चाहे यूपीएसआई में, चाहे आप लोगों की खुशी के लिए मैं आपको बता दूं कि आने वाले समय में इलाहाबाद हाई कोर्ट, इसी महीने मैं आप लोगों को सूचना देना चाहूँगा, इलाहाबाद हाई कोर्ट का आर ओ ए आर ओ का भी पद आ रहा है और लगे हाथ आप लोगों को आर ओ ए आर ओ का मेंस भी परीक्षा तैयारी करनी होगी। आर ओ ए आर ओ के मेंस परीक्षा के लिए भी आप लोगों को इनरोल करना होगा और यहाँ पे आपको मिलने वाला है 25% का डिस्काउंट। चलिए अगला सवाल, खंडित शब्द के लिए उचित वाक्यांश बता दीजिए। चलिए खंडित शब्द के लिए उचित वाक्यांश बता दीजिए, जल्दी से बताइए। हाँ मैं बहुत जल्दी आप लोगों को कविता सुनाऊंगा, बस आप लोग एक बार इसको पहले क्लियर कर दीजिए। प्यारे जल्दी से बताओ क्या कह रहा है। खंडित तो दूसरों के मत का विरोध करना, जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो गया हो, ऐसा जो अंदर से खाली हो, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, बहुत बढ़िया, अब बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। क्या कह रहा है? जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो गया हो, खंडित है, अंदर से खाली हो, उपयुक्त में से कोई नहीं। बेटा देखो, खंडित का मतलब होता हो जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो गया हो। जैसे मान लो हमारे हाथ में ये कलम है, ये खंडित हो जाए, बीच से टूट के अलग हो जाए, तो इसका मतलब हो जाएगा खंडित हो जाना। तो कोई हिस्सा टूट कर अलग हो जाए तो उसको कहते हैं खंडित हो जाना। समझ गए? एक खंडित हो जाएगा। भला खंडित होने का मतलब जिसका कोई हिस्सा टूट करके खंडित होकर के अलग हो जाए। अक्ल के पीछे लठ लेकर फिरना, इस मुहावरे का सही मतलब बता दीजिए। बुद्धि भ्रष्ट होना, स्वयं को हानि पहुंचाना, मूर्खता प्रदर्शित करना या उपयुक्त में से कोई नहीं। फटाफट से बताइए, बहुत जल्दी जल्दी से आंसर करिएगा, शेयर करते चलिएगा अपने प्यारे भाई बहनों तक ये क्लास को। कह रहे हैं कि अक्ल के पीछे लठ लेकर फिरना, तो अक्ल के पीछे लाठी लेकर दौड़ रहे हैं। अगर अकल के पीछे लाठी लेके दौड़ रहे हैं तो उसका क्या मतलब? बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, स्वयं को हानि पहुंचा रहे हैं, मूर्खता दिखा रहे हैं, क्या कर रहे हैं? सत्ताईस नंबर सवाल, भैया अकल के पीछे लाठी लेके थोड़ी बैठा जाता है। अक्ल तो बहुत गुणी चीजों की बात की जाती है, अक्ल के पीछे मूर्खता प्रदर्शित करना क्या हो जाएगा? मूर्खता प्रदर्शित करना। कह रहा है कि मूर्खता प्रदर्शित करना, अक्ल के पीछे लठ लेकर फिरना यानी मूर्खता प्रदर्शित। बुद्धि भ्रष्ट होने का क्या मतलब होता है? अक्ल पर पत्थर पड़ना, अक्ल पर पत्थर पड़ना, अक्ल पर पत्थर पड़ना। फिर कह रहा है स्वयं को हानि पहुंचाना, अरे अक्ल का दुश्मन होना और का है ना, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना, बी वाले के लिए। अगला देखिए अट्ठाईस नंबर, लिखे ईसा पढ़े मूसा, इस लोकोक्ति का मतलब बता दीजिए। लिखे ईसा, ईसा मसीह, ईशा, ईसा पूर्व का मतलब ईसा मसीह के जन्म के पहले, पढ़े मूसा, अब मूसा तो कोई थे ही नहीं, तो ईसा लिख के मूसा पढ़ रहे हैं, गंदी लिखावट, कोई मतलब न रखना, व्यर्थ का नखरा, और इनमें से कोई नहीं। अट्ठाईस नंबर का उत्तर करिएगा। इतनी गंदी लिखावट है, इतनी गंदी लिखावट है कि क्या लिखे हैं उसको नहीं पढ़ सकते, इसलिए कहते हैं कि गंदी लिखावट है तो लिखे हैं ईसा और पढ़ रहे हैं मूसा, है ना। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, ठीक है ना। उनतीस नंबर, सूत न कपास जुलाहे से लट्ठम ला लट्ठम लट्ठा, सूत न कपास जुलाहे से लट्ठम लट्ठा, इस लोकोक्ति का मतलब बता दीजिए। सूत न कपास जुलाहे से लट्ठम लट्ठा, इस लोकोक्ति का भाव अर्थ बता दीजिए, इसका मतलब क्या है? कार्यारंभ में ही बाधा पड़ना, अकारण विवाद, समयानुकूल किया गया कार्य लाभप्रद होता है, उपयुक्त में से कोई नहीं। भैया शेयर करते चलना है, संख्या इधर उधर नहीं जानी चाहिए, एकदम लग के करना है भाई साहब। हाँ ये जान लीजिए कि इस क्लास को कम से कम दो तीन बार देख लीजिएगा, कारण स्पीड बढ़ा के देख लीजिएगा, बाद में कुछ भी कर लीजिएगा। कारण कि प्रश्न जो अभी इधर बीच आप लोगों के मैराथन हो रहे हैं, पढ़ लो चाहे कहीं से, प्रश्न आएगा यहाँ से गुरु तो आएगा, एक गारंटी है कि आप अगर करके गए हैं तो जितनी बातें आप लोगों को यहाँ पर करने को मिली हैं इसका आपको फायदा वहां मिलेगा। सूत न कपास जुलाहे से लट्ठम लट्ठा, इस लोकोक्ति क्या मतलब है? उनतीस नंबर सवाल आंसर करिएगा। अरे सूतो कपास नहीं है, जुलाहे के साथ लट्ठमो लट्ठा किए हुए हैं, इसका मतलब होता है कि आप अकारण विवाद कर रहे हैं, मतलब सूत भी नहीं है, कपास भी नहीं है, जबरदस्ती मारपीट किए पड़े हैं। अनीता तुम गाना गाओ, हाँ गाओ अनीता, तुम एग्जाम एग्जाम मत दो, गाना वाना गाओ बस। कह रहे हैं कि अनीता तुम गाना गाओ किस प्रकार का वाक्य है, कैसा वाक्य है? हाँ बेटा टूर पे बाद में ले जाना, पहले एग्जाम दे दो, नहीं तुम्हारा टूर अभी निकलेगा पंद्रह बीस साल के लिए। जिंदगी भर भिक्षुक बन के जीवन यापन करना पड़ेगा, तब समझ में आएगा। टूर पे ले जाता है बेहया, नहीं तो टूर पे ले जाही, पढ़ाई लिखाई ना बा। हैं? अरे माई बाबू के टूर पे ले जा, डेढ़ टूर पे ले जाएगी वो होत होते। अब देखिए अनीता तुम गाना गाओ किस प्रकार का वाक्य है। अब ये कह रहे हैं क्या कर रहा है, आज्ञा दे रहा है, संकेत कर रहा है, विधान कर रहा है, निषेध कर रहा है। निषेध में हमेशा मनाही होती है, नहीं या कभी नहीं आता है। इसमें क्या होता है, नहीं या कभी नहीं, नो या नेवर या नॉट आता है, तो ये निषेध का काम करता है, मनाही होती है। अब देखिएगा विधान किया जाए जब किसी चीज का तो विधानवाचक होता है प्यारे। यहाँ पर क्या किया जा रहा है, आज्ञा दी जा रही है कि अनीता तुम गाना गाओ, तुम बाजार जाओ, बाजार जाकर ये सामान ले आओ, ये होती है आज्ञा। चलिए इकतीस नंबर, किस्मत फूटना, इस मुहावरे का उचित अर्थ बताइए। अरे मेरी तो किस्मत फूट गई जो मैं तुमसे मिला, कहते हैं ना, तो किस्मत फूटने का क्या मतलब होता है? किस्मत फूटना, मारा जाना, बिल्कुल बदल जाना, विघ्न पड़ना, बुरे दिन आना। बताइए क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ। हाँ बहुत सुंदर, उठाए रहो एकदम। प्रियंका तुम किसी का इंटरनेट उधार ले लो कुछ समय के लिए। बहुत सुंदर, देखो किस्मत फूट गई है भाई मेरी, बुरे दिन आ गए हैं। बुरे दिन आना, मेरी किस्मत फूट जाना, खराब हो जाना, बुरे दिन आ गए। कायल, कायल शब्द के लिए उचित वाक्यांश का चुनाव करिए। कायल शब्द के लिए एक उचित वाक्यांश का चुनाव करिए, क्या हो जाएगा? अपनी गलती स्वीकार करना, दूसरे की हत्या करना, नहीं भाई। जो दुख या भय से पीड़ित हो, नहीं। तो अपनी गलती स्वीकार कर लिया जाए तो उसे कायल कहते हैं। जैसे आप लोग अक्सर बोलते हैं ना कि तुम्हारी अदाओं का कायल हो गया हूं, मतलब मैंने अपनी गलती स्वीकार कर ली है कि मैं मूर्ख था, मेरे पास कोई अदा नहीं थी, इसीलिए मैं तुम्हारा कायल हो गया हूं। आपकी बातों का कायल हो गया हूं, अर्थात मैंने अपनी गलती मान ली कि आपकी बातें मुझे माननी चाहिए थी, इसलिए मैं आपकी बातों का कायल हो गया हूं। ठीक है, इस प्रकार का अर्थ देता है। तैंतीस, तैंतीस का मतलब होता है निम्नलिखित में शुद्ध चुनिए। शुद्ध चुनो भाई, शुद्ध चुनो।
शुद्ध वाक्य का चयन करिए प्यारे। कह रहे हैं निम्नलिखित में से शुद्ध चुनिए, निर्दोषी, निर्दय, यौवनावस्था और आवश्यकीय। प्यारे शुद्ध चुनना है तो यहाँ पर यौवनावस्था यानी यौवनावस्था होता है, ये शुद्ध के रूप में यहाँ पर इस्तेमाल है नहीं। सर यहाँ पर जो है निर्दय शब्द का प्रयोग बिल्कुल ठीक है, बिना दया का, निरुपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है प्यारे। कौन सा उपसर्ग है? निरुपसर्ग दय के साथ लगा हुआ है, दया के साथ लगा हुआ है तो निर्दय बन गया है। और यहाँ पर निर मतलब बिना और दय अर्थात दया का, तो बिना दया का, तो बी एकदम सही है। निर्दोषी नहीं, निर्दोष होता है, ई प्रत्यय लगाया है, गलत लगाया है। यौवन होता है, यौवनावस्था नहीं। आवश्यकीय नहीं, आवश्यक होता है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, चौंतीस नंबर, चयन करिए, अशुद्ध का चयन करिए, एक गलत है उसी को चुनिए, एक गलत वाले को चुनिए फटाफट से प्यारे, जल्दी से एक गलत वाले को चुनिएगा। कौन सा हो जाएगा? मोहन कुत्ते को डंडे से मारता है, मोहन के द्वारा कुत्ता डंडे से मारा जाता है, मोहन कुत्ते को डंडे से मारी। प्यारे अशुद्ध चुनना है ना, तो यहाँ पर जो है मोहन कुत्ते को डंडे से मारा हो जाएगा, मारी नहीं, यहाँ मारा होना चाहिए था और यही अशुद्ध है। C for Chandigarh is the right answer, यहाँ पर ये गलत हो जाएगा। भला अब यहाँ पर एक एक के लिए आप समझते चलिए कायदे से सवाल का उत्तर। पैंतीस नंबर, मैं व्यायाम करता हूँ किस वाच्य का उदाहरण है? मैं व्यायाम करता हूँ, कर्तृवाच्य में कर्ता और कर्ता की प्रधानता, कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता, भाववाच्य में दोनों में किसी की प्रधानता नहीं होती है। और सुनिए, कर्तृवाच्य जो है वो सकर्मक और अकर्मक दोनों हो सकता है, और प्यारे कर्मवाच्य केवल सकर्मक हो सकता है। मजे की बात सुन लीजिए, ठीक है ना, ये मजे की बात सुन लीजिए कि कर्तृवाच्य सकर्मक और अकर्मक दोनों हो सकता है, कर्मवाच्य केवल सकर्मक हो सकता है। कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता, कर्तृवाच्य में कर्ता की। मैं व्यायाम करता हूं, इसमें कौन सा वाच्य लगा हुआ है प्यारे बताइए। तो इसमें कर्तृवाच्य का प्रयोग है, क्योंकि जो क्रिया कर रहा है वो कर्ता ही कर रहा है और कर्ता की प्रधानता है। तो जब क्रिया का प्रभाव कर्ता पर अधिक दिखे तो बताते हैं कि कर्तृवाच्य है। अगला छत्तीस, आंखों की थाह रचना किस रचनाकार की है? आंखों की थाह शुक्ल, राय कृष्णदास, रघुवीर सिंह, श्याम सुंदर दास। तो ये राय कृष्णदास की रचना है। राय कृष्णदास की रचना है आंखों की थाह। रामचंद्र शुक्ल की दो निबंध संग्रह चिंतामणि और विचार वीथी याद रखिएगा। चिंतामणि और विचार वीथी निबंध संग्रह है, परीक्षा में पूछे जाने योग्य है। अगला देखिएगा, डॉक्टर नामवर सिंह को किस आलोचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? डॉक्टर नामवर सिंह को आपको बता दें कि डॉक्टर नामवर सिंह कोई सामान्य नाम या सामान्य चेहरा नहीं है। नामवर सिंह जी की मृत्यु लगभग 2020 में होती है और 2019 में कृष्णा सोबती की मृत्यु हुई। मरणोपरांत उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा भी गया। और नामवर सिंह जी को दुनिया का अभी तक का वर्तमान समय का सबसे अच्छा आलोचक माना गया है। जेएनयू में बतौर प्रोफेसर आदरणीय नामवर सिंह जी रहे और इनकी ख्याति अपने आप में बहुत बेहतरीन है। इसलिए भी है क्योंकि डॉक्टर नामवर सिंह अपने आप में वो नाम है जो हजारी प्रसाद द्विवेदी के शिष्य रहे थे। हजारी प्रसाद द्विवेदी अपने आप में टक्कर देने वाले रामचंद्र शुक्ल को भी आंखें दिखा करके उनकी बातों को काट करके तर्कों के साथ एक सिरे से खारिज करके अपनी नई बात को मनवा लेने वाला चेहरा रहे थे और उनके शिष्य रहे डॉक्टर नामवर सिंह। इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला और कविता के नए प्रतिमान की एक रचना है जिसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ इकहत्तर में इसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया कविता के नए प्रतिमान के लिए। देखो आसान नहीं है नामवर होना और बड़ी जबरदस्त रचनाओं के लिए जाने जाते हैं। कहानी नई कहानी दूसरी कविता का खोज, कहानी नई कहानी दूसरी कविता का खोज। पंडित विश्वनाथ इन्हीं के शिष्य रहे हैं जो कि इस समय दिल्ली विश्वविद्यालय में बतौर प्रोफेसर नियुक्त रहे हैं और कार्यकाल खत्म होने के बाद भी उनको जो है निर्वाचित रखा गया है दिल्ली विश्वविद्यालय में, जिनके आप हिंदी साहित्य का सरल इतिहास जिनका पढ़ते हैं। दूसरी परंपरा का खोज, माफी चाहूंगा, दूसरी परंपरा का खोज इनकी रचना है। दूसरी परंपरा का खोज, कहानी नई कहानी और वाद विवाद और संवाद, ये सब इनकी प्रमुख आलोचनाएं हैं।
प्रमुख आलोचना है। अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में से हिंदी का की कौन सी उपभाषा सौरसेनी अपभ्रंश से विकसित नहीं है? कौन सी सर्वसेरी सौरसेनी अपभ्रंश से विकसित नहीं है? चलिए बताइए कौन विकसित नहीं है, जल्दी से बता दीजिए। पश्चिमी, पूर्वी, गुजराती, राजस्थानी। अड़तीस नंबर सवाल। तो पूर्वी हिंदी को सौरसेनी अपभ्रंश से विकसित नहीं माना जाता, लेकिन किससे माना जाता है ये आपको कमेंट करके बताना है। कह रहे हैं इनमें से किस विकल्प के सभी महाप्राण व्यंजन हैं, बताइए। आपको बता दें कि वायु के आधार पर व्यंजन के दो भेद हैं। अब वायु के आधार पर जब हम व्यंजन के दोनों भेदों की चर्चा करते हैं तो एक भेद हमारा है अल्पप्राण और एक है महाप्राण। इन्हीं में जो महाप्राण है ये दो शब्दों से मिलकर के बना है, महाधन प्राण। महा का मतलब होता है अधिक, प्राण का मतलब होता है वायु। तो जिन वर्णों के उच्चारण में वक्ता को अधिक वायु की आवश्यकता पड़ती है उसे हम महाप्राण कहते हैं। और महाप्राण के अंतर्गत प्रत्येक वर्ग का दूसरा, चौथा, श, स, श और ह और एक अढ़, ये सारे व्यंजन आते हैं। अब देख लीजिए इसमें क्या आ रहा है। दूसरा आ रहा है ट ठ ड, तीसरा हो गया गलत। त थ, प फ, प फ सभी महाप्राण है ना, च छ नहीं, त और ठ, ट ठ ड ढ ड़। तो आप देखिएगा दूसरा और चौथा पहले नंबर पर आ रहा है, दूसरे पर, तीसरे पर, चौथे पर। तो यहाँ तीसरे नंबर पर आ रहा है, दूसरा चौथा स स ड, महाप्राण की बात कर रहा है तीसरे नंबर पर। प फ ब और भ, तो ये दो के दोनों महाप्राण है।
तो ये महाप्राण व्यंजन हो जाएंगे आपके। बहुत अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए चालीस नंबर क्या कहता है, कह रहे हैं कि तत्सम नहीं है। निम्नलिखित में से किस विकल्प में तत्सम शब्द नहीं है? तत्सम क्या होता है मैंने आपको बहुत कायदे से समझा रखा है कि तत्सम किसे कहते हैं। तत्सम हमने आपको बताया है कि भैया जो संस्कृत भाषा के शब्द हिंदी भाषा में हूबहू इस्तेमाल कर लिए जाते हैं, जो हिंदी भाषा में ज्यों के त्यों इस्तेमाल कर लिए जाते हैं, उसे तत्सम की संज्ञा दी जाती है। अब बताइए इसमें से कौन सा तत्सम है? बहुत तेजी के साथ आंसर करना है। सुहाग, सुहाग का सौभाग्य हो जाता है। अभी यही प्रश्न आपके आर ओ ए आर ओ में भी आया हुआ था। सुहाग के लिए सौभाग्य शब्द का प्रयोग किया जाता है। बहुत बढ़िया, सौभाग्य शब्द क्या हो जाएगा? तत्सम हो जाएगा। ये कैसा शब्द है? तद्भव शब्द है। अगला सवाल, किस विकल्प में सभी शब्द तद्भव हैं? सभी तद्भव हैं, सभी शब्द तद्भव हैं, बताइए। जिसमें सभी शब्द तद्भव हो उसे बताइएगा। मतलब नित्य पुत्र वधु, पंक्षी या दाख, पंक्षी और दाख सभी तद्भव हैं। कैसे तद्भव हैं सभी, हैं कि नहीं है? देखिए, पंक्षी का तद्भव पक्षी एक तत्सम शब्द है, यह पक्षी जो है तद्भव शब्द है। दाख का द्राक्षा हो जाता है, दाख के लिए द्राक्षा शब्द का प्रयोग किया जाता है, तत्सम है।
बयालीस, कौमुदी और ज्योत्सना किसके पर्यायवाची हैं? ये है कौमुदी, ये है ज्योत्सना, किसके पर्यायवाची हैं? के पर्यायवाची हैं। कौमुदी और ज्योत्सना किसके पर्याय हैं? यानी कि कौमुदी और ज्योत्सना किसके लिए पर्याय के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं? तो चांदनी के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। हाँ, अपनी क्लास में कोई चांदनी है? अब देखिए अगला सवाल, मुख का उपयुक्त विलोम बता दीजिए। मुख का विलोम क्या हो जाएगा भाई? मुख के लिए क्या हो जाएगा? पृष्ठ का क्या हो जाएगा? पृष्ठ मतलब पीछे, पृष्ठ के लिए अग्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अग्र। सरस के लिए नीरस हो जाएगा। सरस के लिए क्या हो जाएगा? नीरस का प्रयोग किया जाएगा। विमुख के लिए क्या हो जाएगा? विमुख के लिए सम्मुख हो जाएगा। सम्मुख, सम्मुख हो जाएगा। मुख का क्या हो जाएगा? प्रमुख। तो मुख के लिए आप किसका इस्तेमाल करेंगे? मुख के लिए पृष्ठ का इस्तेमाल करेंगे। मुख यानी अग्र ही होता है, मुख का समानार्थी अग्र ही होता है। पृष्ठ का अर्थ पीठ से भी लिया जाता है, पीठ, पीठ या पीछे। प्रमुख का सामान्य कर सकते हैं, प्रमुख के लिए आप सामान्य का प्रयोग कर सकते हैं, ये भी चलेगा। तो यहाँ पे D for Delhi is the right answer. अगला सवाल, अनेकार्थक शब्द पंचानन का अभिप्राय कौन सा नहीं है? पंचानन का अभिप्राय कौन सा नहीं है? प्रकांड विद्वान, शिव, पक्षी या सिंह? पंचानन यानी पांच हो आनन जिसके, जिसके पांच सिर हैं, पांच सिर हैं, उसके लिए एक शब्द बताना है। तो पक्षी, पक्षी के लिए पंचानन का प्रयोग नहीं करते, पक्षी के लिए द्विज का प्रयोग करते हैं। द्विज का प्रयोग पक्षी के लिए भी और ब्राह्मण के लिए भी, दोनों के लिए किया जाता है। युग्म शब्द तनु और तनु का क्रमशः सही अर्थ किस विकल्प में है? तनु और तनु का सही अर्थ किस विकल्प में है?
तनु और तनु का सही अर्थ किस विकल्प में है? आपको बताना है। चार विकल्प हैं, शरीर, पतला, पेट, बूढ़ा, पतला और पुत्र, और यहाँ पर पुत्र और पतला। जल्दी से बताइए, बताओ प्यारे, जल्दी जल्दी से बताओ, बताओ प्यारे क्या हो जाएगा 45 नंबर सवाल का उत्तर? पतला और पुत्र क्या हो जाएगा? तनु मतलब पतला और तनु मतलब पुत्र, ठीक है ना, जैसे तनुजा, इस तरह से। और यहां पर 46 नंबर बताइए, कौन सा वाक्य अशुद्ध है? अशुद्ध वाक्य बताना है प्यारे, जल्दी से अशुद्ध वाक्य बता दीजिए। यह एक अनुदित निबंध है, वहां असंख्य जनसमूह उमड़ पड़ा, उसने पुरस्कार का तिरस्कार कर दिया, व्यायाम से शारीरिक उन्नति होती है। शारीरिक उन्नति होती है या फिर कहा जाए कि शारीरिक, बी आंसर करेक्ट यहां बता रहे हैं। यहां असंख्य जनसमूह नहीं, असंख्य नहीं, आपको कहना चाहिए अपार जनसमूह। अशुद्ध है ना, तो असंख्य नहीं, अपार जनसमूह का प्रयोग करना चाहिए। वहां अपार जनसमूह उमड़ पड़ा। B for Bombay is the right answer. अगला देखो प्यारे, निम्नलिखित में से सभी किस विकल्प में सभी शब्द पुल्लिंग है? किसमें सभी पुल्लिंग है? स्वागत, नृत्य, आय, त्याग, स्पर्श, कृपा, शोभा, सभा। बताइए, बताइए प्यारे जल्दी जल्दी से। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत प्यारे बच्चे। देखो बेटा, कह रहे हैं कौन से विकल्प में सभी पुल्लिंग हैं। स्वागत किया जाता है, नृत्य किया जाता है। जैसे ही आप लोगों ने उसमें क्रिया लगाया तुरंत घन्न से उत्तर निकल के आ गया। आप लोग आय और त्याग बता रहे हैं, जो प्यारे हमारे आय और त्याग बता रहे हैं गलत बता रहे हैं। अरे सभी पुल्लिंग हैं, स्वागत और नृत्य, कैसे तुम लोग की परीक्षा पार होगी जी? आधे से ज्यादा तो गलत बता रहे हो आप लोग प्यारे, आधे से ज्यादा तो गलत बता रहे हो प्यारे, कैसे काम होगा जी?
देखो अगला सवाल, कह रहे हैं इनमें अशुद्धि है, किस विकल्प में वचन संबंधी दोष है? किसमें वचन संबंधी दोष है? किसमें वचन संबंधी दोष पाया गया है प्यारे, जल्दी से बताओ। जनता जनताएं नहीं होता, जनता पहले से ही बहुवचन में इस्तेमाल होती है प्यारे, हमने आपको बता रखा था, कल ही की क्लास में बताया, हमेशा बहुवचन और हमेशा एक वचन में कौन-कौन प्रयोग होता है उसको हमने बता रखा है। अगला देखो, किस विकल्प में करण कारक का उदाहरण नहीं है? करण कारक का उदाहरण नहीं है। उसने चाबी से ताला खोला, बच्चा घर से निकला, मोहन गाड़ी से आया, रमा चाकू से फल काट रही है। बच्चा घर से निकला, बहुत सुंदर। पचास, कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण कौन सा है? संबंधवाचक जो सो होता है, जो गरजते हैं सो बरसते नहीं है। A is the right answer. अगला देखिए इक्यावन, ऐसा घर तो पहले देखा नहीं, रेखांकित शब्द में विशेषण का कौन सा भेद है? तो यहां पर रेखांकित शब्द में रेखा तो किया ही नहीं गया। बताइएगा प्लीज, आंसर करिएगा। ऐसा घर, ऐसा घर, ऐसा घर तो पहले नहीं देखा, ऐसा घर तो पहले नहीं देखा, यानी इस प्रकार का घर। तो ये सार्वनामिक का बोध करा रहा है या परिमाण का? ऐसा घर सार्वनामिक का बोध करा रहा है प्यारे, किसका? सार्वनामिक का। ये घर को संज्ञा और ऐसा को सर्वनाम माना गया है, इसके आधार पर सार्वनामिक। तो किस वाक्य में संयुक्त क्रिया का प्रयोग किया गया है प्यारे, बताओ? नहीं किया गया है, संयुक्त क्रिया का प्रयोग नहीं किया गया है। किसमें संयुक्त क्रिया का प्रयोग नहीं है? किसमें संयुक्त क्रिया का प्रयोग नहीं है? संख्या बढ़ाइए सभी लोग। प्रियांशी जी, अंजलि जी, पंकज जी, अनुपम जी, संजय जी, जोया जी, दीपक जी, अंजलि जी, खुशबू जी, सभी प्यारे भाई बहनों से अनुरोध है संख्या बढ़ा लीजिए। रमा ने कपड़े धुलवाए, धुलवाना प्रेरणार्थक क्रिया है प्यारे।
प्रेरणार्थक क्रिया है तो D for Delhi is the right answer. बहुत तेजी से अब सॉल्व करेंगे हम लोग। अर्चना पत्र पढ़ती होगी, इस वाक्य में कौन से काल का पता चल रहा है? तो मूल धातु के साथ होगा, होगी, होगे, होगा, होगी, होंगे लगा हुआ है, तो होगा, होगी, होंगे अगर लगा है मूल धातु के साथ तो किस बात का बोध करा रहा होगा? संदिग्ध वर्तमान का बोध करा रहा होगा। वर्तमान में संदिग्ध है, संदिग्ध वर्तमान है प्यारे, भूत नहीं है, संदिग्ध वर्तमान काल लगा हुआ है प्यारे इसमें। उदाहरण छाटिए, भाववाच्य का उदाहरण छाटिए। भाववाच्य, मैं बैठ नहीं सकता, गीता से गाना गाया जाता है, सुशीला से सोया नहीं जाता है। ले भैया भाववाच्य है। पंकज से पत्र लिखा जाता है, तो प्यारे यहां पर पंकज से पत्र लिखा जाता है, कौन सा वाच्य है? कर्मवाच्य है। मैं बैठ नहीं सकता, कौन सा वाच्य है? कर्तृवाच्य है। गीता से गाना गाया जाता है, कर्मवाच्य है। सारा वाच्य आपके सामने स्क्रीन पर है प्यारे, देख सकते हो। अगला देखिएगा, मोहन मेरे घर के सामने रहता है, रेखांकित अव्यय शब्द का प्रकार बताइएगा, जल्दी से प्रकार बताइए प्यारे, फटाफट से बताइए कौन सा। मोहन मेरे घर के सामने रहता है, तो मोहन मेरे घर के सामने रहता है, संबंध है मेरे घर के सामने, घर के साथ मोहन के रहने का संबंध है। अगला देखिएगा छप्पन नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्दों में उपसर्ग और प्रत्यय प्रयुक्त हैं। मतलब उस विकल्प में जितने शब्द हैं सब में उपसर्ग और प्रत्यय बराबर लगा हुआ है, बताइए। बहुत सुंदर, देखो उपसर्ग और प्रत्यय दोनों लगा हुआ है। अत्यंत, अतिधन अंत, अन्वेषण, अनधनवेषण, अधिधन आदेश बराबर अध्यादेश, सामाजिक, तो इसमें प्रत्यय भी लगा हुआ, एक प्रत्यय, अनधनवेशन अन प्रत्यय, अवैतनिक, वैतनिक में अ उपसर्ग, संदेहास्पद में प्रत्यय। कमलिनी ई ई ई प्रत्यय लगा हुआ है और ईर्ष्यालु में उ प्रत्यय लगा हुआ है। दोनों लगे होने चाहिए और सही सही लगे होने चाहिए। उस आधार पर देखें तो आप पाएंगे कि यहाँ पर छप्पन नंबर सवाल में सी विकल्प जो है वो एकदम सही है। अवैतनिक और संदेहास्पद किस विकल्प में सभी शब्दों में उपसर्ग और प्रत्यय प्रयुक्त है? बिल्कुल है। बाकी में किसी में उपसर्ग है, किसी में प्रत्यय नहीं है, ऐसा इस्तेमाल है, लेकिन सी में एकदम करेक्ट है। अवैतनिक अ और पद, संदेह में अस्पद लगा हुआ है तो संदेह पद, ठीक है ना, तो C is the right answer. अगला देखो प्यारे, सत्तावन में नहीं है। किस विकल्प में इन प्रत्यय, पड़ोसी में इन प्रत्यय लगा है, पंडित में, पंडिताइन में इन प्रत्यय लगा है, मालिन में इन प्रत्यय लगा है, बाघिन में इन प्रत्यय लगा है। अब कह रहा है किसमें नहीं लगा है, पंडिताइन में आइन प्रत्यय लगा है प्यारे, समझ रहे हो कि नहीं? तो यहाँ पर जो आ, पंडित में आइन प्रत्यय लगा करके पंडिताइन बना दिया गया है। B for Bombay is the right answer, B विकल्प बिल्कुल ठीक है। अट्ठावन नंबर देखिएगा, कौन सा है, क्या कौन सा है असंगत विकल्प कौन सा है? ऐक्यात्म दीर्घ है, परमाणवस्त्र यण संधि, परिष्कार स्वर संधि, अनुषंगी व्यंजन संधि। बताइए बताइए कौन क्या क्या इस्तेमाल में लिया है, जल्दी से बताओ। देखो प्यारे, निम्नलिखित में से असंगत विकल्प कौन सा है? ऐक्यात्म, परमाणवस्त्र, परिष्कार, अनुषंगी। असंगत का चुनाव करना है। अट्ठावन परिष्कार, परिष्कार में स्वर संधि नहीं बल्कि परिधनकार बराबर विसर्ग संधि लगी हुई है। कौन संधि लगी है? विसर्ग संधि लगी है। परिष्कार में विसर्ग संधि लगी हुई है। कैसे लगी हुई है सर, जरा समझाइए। तो हाँ भाई समझिए, देखिए कैसे लगी हुई है, मैं आपको समझाता हूं। अगर विसर्ग के पहले कहीं भी छोटी ई या छोटा उ आ जाए, बाद में क ट प फ में से कोई भी आ जाए, तो आप इस विसर्ग को इस सा में बदल देते हैं, तो ये बन जाएगा परिधनकार।
परिष्कार, करेक्ट। तो यहाँ पर स्वर संधि नहीं बल्कि विसर्ग संधि लगी है। अगला देखिएगा क्या कह रहा है, अशुद्ध संधि चुनिए। विश्रण, तरुक्षाया, बहिष्कृत, मात्राज्ञा। बताइए क्या बन जाएगा? मात्राज्ञा मात्र धन आज्ञा बराबर मात्राज्ञा बनता है, मात्र धन आज्ञा बराबर मात्राज्ञा बनता है। इसमें से शुद्ध अशुद्ध चुनना था तो मात्र धन आज्ञा मात्राज्ञा गलत बना हुआ है। मात्राज्ञा बनाने के लिए मातृधन आज्ञा से बनाना पड़ता है, मातृधन आज्ञा। तो री के बाद कोई स्वर आ जाएगा और यहाँ पर त्राज्ञा लग जाएगा, अर लग जाएगा कुल मिलाकर के। कौन सी संधि है जरा सा कमेंट करके बताइएगा। अगला देखिए साठ नंबर, अधिकरण तत्पुरुष समास का उदाहरण बताइए। कवि पुंगव, ग्रंथावली, इंद्रियातीत, दोष मुक्त, दोष से मुक्त, तो यहाँ पर से लगा हुआ है, तो यहाँ पर अलग हो रहा है, दोष से अलग हो रहा है, तो यहाँ पर क्या लग जाएगा? संप्रदान के लिए अपादान तत्पुरुष लग जाएगा। इंद्रियों से तीत मतलब इंद्रियातीत मतलब इंद्रियों से परे, परे के लिए भी अपादान लग जाएगा। ग्रंथावली, ग्रंथधन आवली, ग्रंथावली, यहाँ पर भी जो है आपका ग्रंथावली कहने से भी तत्पुरुष का ही बोध हो रहा है। लेकिन कवि पुंगव मतलब कवियों में श्रेष्ठ, कवियों में श्रेष्ठ, कवि पुंगल, कवि पुंगव या कवि श्रेष्ठ, दोनों में से कुछ भी पूछ ले। जो लोग अर्थ नहीं समझ पा रहे हैं, पुंगव संस्कृत भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ होता है श्रेष्ठता, श्रेष्ठ को दर्शाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये कवि श्रेष्ठ को दर्शा रहा है। यहाँ पर अधिकरण में पै पर तत्पुरुष समास लगा हुआ है। कौन सा तत्पुरुष? तो अधिकरण तत्पुरुष लगा हुआ है। इकसठ, निम्नलिखित में से किस विकल्प में विराम चिन्ह संबंधी अशुद्धि है?
बताओ भैया। छप्पन छोड़ेंगे, छप्पन को लास्ट में देख लेंगे क्या दिक्कत आ रही है, एक बार बता देंगे। चलिए अब देखो प्यारे, इकसठ नंबर सवाल क्या कह रहा है, कह रहा है किस विकल्प में विराम संबंधी अशुद्धि है। क्या तुम खाना बना रहे हो, प्रश्न लगाया है क्वेश्चन मार्क। शाबाश, तुम बहुत सुंदर चित्र बनाया। बिहारी सतसई बिहारी लाल की अनुपम कृति है। परमेश्वर एक है, यह धर्म की मूल बात है। प्यारे दूसरे में शाबाश लगाया है, शाबाश के बाद क्वामा थोड़ी लगता है, शाबाश के बाद तो जो है विस्मय बोधक चिन्ह लगाना चाहिए था। तो विस्मय बोधक चिन्ह लगाता तो ठीक होता, फिलहाल नहीं लगाया है। यहाँ पर ऐसे लगा दीजिए तो ठीक हो जाएगा मामला, एकदम टनाटन हो जाएगा। भला अगले चलो, ये बासठ नंबर बताओ, भिंड के छत्ते को छेड़ना मुहावरे के उपयुक्त अर्थ बताइए। बताओ प्यारे, बताओ जल्दी से। सवाल नंबर बासठ चल रहा है प्यारे, बताओ। बी, चिड़चिड़े आदमी को और चढ़ाना, भिंड के छत्ते को छेड़ना मतलब चिड़चिड़े आदमी को और चिढ़ाना, करेक्ट। देखो अगला, निम्नलिखित में लोकोक्ति नहीं है। लोकोक्ति नहीं है, मुहावरा हो सकता है। किस विकल्प में लोकोक्ति नहीं है बताइए। लोक में प्रचलित उक्ति, लोक में प्रचलित उक्ति बराबर लोकोक्ति, मतलब लोक में जो प्रचलित है जिस रूप में उसी रूप में हमारे सामने आया है तो उसको लोकोक्ति कहते हैं। थका ऊंट सराय ताकता, नाक कटी पर घी तो चाटा, हिंदी का हिंदी चिंदी निकालना और मन चंगा तो कठौती में गंगा। आज आप लोग गंगा नहाए भी होंगे, बहुत सारे लोग है ना, गंगा नहाए होंगे बहुत सारे हमारे प्यारे लाल लाली। तो यहाँ पे बेटा क्या हो जाएगा, कह रहे हैं चिड़चिड़े आदमी को और चिढ़ा लिए। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, हिंदी का चिंदी निकालना मुहावरा है, यानी बात की तह तक पहुंचना। ये एक प्रकार का मुहावरा है जो बताता है कि बात की तह तक पहुंचना मुहावरा है, बात की तह तक। चौसठ, वीर रस का स्थायी भाव बताओ। वीर रस का स्थायी भाव।
हमने आपको एक ट्रिक बताया था, उस ट्रिक के अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो वीर का उत्साह निवृत्ति या निर्वैध शांत रस के लिए इस्तेमाल होता है। जो उसो उको भजू बीनू, रहासो उको भजू बीनी, और श्रीहा कबीर भवी यशा। देखो ध्यान से समझो, ट्रिक को समझो। श्रृंगार रस के लिए रति, हास्य के लिए हास, करुण के लिए शोक, है ना, और वीर के लिए उत्साह, रौद्र के लिए क्रोध। तो ये किस रस के लिए स्थायी भाव है? रौद्र के लिए। और भयानक के लिए भय, बीभत्स के लिए जुगुप्सा, तो जुगुप्सा किसके लिए? बीभत्स के लिए। और शांति के लिए निर्वैध, अद्भुत के लिए वीर। तो ये आपका जो ट्रिक है ये आपका पूरा पूरा काम कर जाएगा, हंड्रेड परसेंट काम कर जाएगा। ये ट्रिक लिख लीजिए, आपका काम हो जाएगा। अद्भुत के लिए, ठीक है ना। चलो अब देखो यहां पर देखो प्यारे, अब देखो क्या कह रहे हैं, रोला और उल्लाला, हुलाला हुलाला नहीं, यहां उल्लाला छंद है, मजा मत ले लेना इसका। दो छंदों के मिलने से कौन सा छंद बनता है बताओ, बताओ भैया। रोला और उल्लाला दोनों के मिलने से कौन सा छंद बनेगा? पैंसठ नंबर सवाल। छप्पय छंद का निर्माण होता है। किसका? छप्पय छंद का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? छप्पय छंद का निर्माण होता है, ठीक है ना। बहुत अच्छे रट के बैठे एकदम से। मानव मनव, मानव मानव जानो जनव, ये सब किस अलंकार के वाचक शब्द हैं। देखो मैंने आपको बताया था कि उपमा के चार अंग होते हैं। क्या प्यारे? उपमा के चार अंग होते हैं। इन चार अंगों में सबसे पहला अंग है उपमेय, दूसरा है उपमान, तीसरा है साधारण धर्म चौथा है वाचक शब्द। अब प्यारे ध्यान से सुनो, ये सब क्या है? ये तुलना करने काम आते हैं। उपमा का मतलब क्या? उपमा दो शब्दों से मिलकर के बना है, उपधन मा। उप का मतलब होता है समीप, मा का मतलब होता है मापना या तौलना, यानी तुलना करना। क्या मतलब होता है? तुलना करना। कहने का मतलब हुआ कि दो वस्तुओं को समीप लाकर तुलना करना। तो उपमेय में उपमान से तुलना की जाए, तुलना की जाए। उपमा का उल्टा ही प्रतीप अलंकार होता है। इसी का उल्टा क्या होता है प्यारे? प्रतीप अलंकार होता है। होता है कि नहीं होता? पढ़े हो ना, उपमा का ही उल्टा प्रतीप अलंकार होता है ना भैया। जहां उपमेय उपमान की नहीं, उपमान उपमेय की तुलना कर दे, उल्टा कर दे, मामला उल्टा हो जाए, वहां पर ही क्या होता है? वो जो है प्रतीप अलंकार होता है। तो प्यारे यहाँ पर आपको हमने पढ़ाया, यहाँ बताया कि भैया देखो क्या होता है उत्प्रेक्षा, जब उपमेय में उपमान की संभावना जताई जाए, उपमेय में उपमान की क्या की जाए? संभावना जताई जाए। जब संभावना हो तो उत्प्रेक्षा। रूप दिखाया जाए, यानी भेद रहित आरोप हो। व्यतिरेक का कोई मतलब नहीं प्यारे, यहां पर क्या हो जाएगा? मनुमानो मनोमानव उत्प्रेक्षा। और उपमा में क्या होता है? उपमा में क्या होता है? कमेंट करके बताओ सब लोग। सा सी से समतुल्य शरीश, समझे? ये सब आ जाए तो हम कह देते हैं कि उपमा है, करेक्ट। आओ टीपो आगे देखो, आवश्यकता इस बात की है कि हमारी शिक्षा का माध्यम भारतीय भाषा हो, जिसमें राष्ट्र के हृदय, मन, प्राण की सूक्ष्मतम और गंभीरतम संवेदना मुखरित हो, और हमारा पाठ्यक्रम यूरोप और अमेरिका के पाठ्यक्रम पर आधारित न होकर हमारी अपनी सांस्कृतिक परंपराओं और आवश्यकताओं का प्रतिनिधित्व करे। भारतीय भाषाओं, भारतीय इतिहास, भारतीय दर्शन, भारतीय धर्म और भारतीय समाजशास्त्र को हम सर्वोपरि स्थान दें। उन्हें अपने शिक्षा क्रम में गौण स्थान देकर या शिक्षित जनों को उनसे वंचित रखकर हमने राष्ट्रीय संस्कृति में एक महान रिक्ति को जन्म दिया है, जो नई पीढ़ी के भीतर से खोखला कर रहा है। हम राष्ट्रीय परंपरा से ही नहीं, सामायिक जीवन प्रवाह से भी दूर जा पड़े हैं। विदेशी पश्चिमी चश्मों के भीतर से देखने पर अपने घर के प्राणी भी बेपहने और अजीब से लगने लगे हैं। शिक्षित जन और सामान्य जनता के बीच खाई बढ़ती गई है और विश्व संस्कृति के दावेदार होने के दम्भ करते हुए भी हम घर में वामन ही बने रह गए हैं। इस स्थिति को हास्यास्पद ही कहा जा सकता है। हमारी शिक्षा का माध्यम भारतीय भाषा इसलिए होना चाहिए, भारतीय भाषा इसलिए होना चाहिए क्योंकि उसमें, बताइए, बहुत सुंदर आंसर करिए जल्दी जल्दी से, बहुत बढ़िया आंसर करो प्यारे। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है भारतीय भाषा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि भारतीय मानस का स्पंदन ध्वनित होता है उससे। बी होना चाहिए। भारतीय इतिहास और भारतीय दर्शन का ज्ञान हो, नहीं। विदेशी पाठ्यक्रम का अभाव है इसलिए भी नहीं। सामाजिक जीवन निरंतर प्रभावित होता है, बिल्कुल नहीं। बल्कि भारतीय, अब हमारी शिक्षा में ऐसे पाठ्यक्रम की आवश्यकता है जिसमें भारतीय संस्कृति परंपरा का प्रतिनिधित्व हो, वैज्ञानिक विचारधाराओं का विचारधाराओं का सन्निवेश हो, पाश्चात्य संस्कृति का पूर्ण ज्ञान कराने की क्षमता हो, सामयिक जन संस्कृति का समावेश हो। बताइए, बताओ प्यारे। अड़सठ नंबर, क्योंकि भारतीय संस्कृति परंपरा का उसमें प्रतिनिधित्व हो। बिल्कुल बहुत बढ़िया रोहित जी, अलता जी, अभिषेक जी, प्रदीप जी, बहुत बढ़िया। ये बी उत्तर दे रहे हो तो गलत है बेटा, ए सही है। 69, इनमें से कौन सी रचना मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा नहीं रची है? मलिक मोहम्मद जायसी की रचना नहीं है। क्वेश्चन नंबर 69 यहाँ पर तो आप देखेंगे ज्ञानदीप मलिक मोहम्मद जायसी की रचना नहीं है। रीति काल के प्रमुख अलंकार निरूपक ग्रंथ और आचार्य के युग्मों में से बेमेल कौन सा है? रीति काल के प्रमुख अलंकार निरूपक बताओ प्यारे।
कौन है? भाषा भूषण जसवंत सिंह, अलंकार दर्पण राम सिंह, कविकुल कंठाभरण मतिराम, अलंकार चंद्रोदय रसिक सुमति। रीतिकाल के प्रमुख अलंकार निरूपक ग्रंथ और आचार्य के युग्मों में से बेमेल है। बताओ। जानवी जी बिल्कुल आपका भी नाम लेंगे, एकदम परेशान ना होइए, सबका नाम लेगा भाई, सबका नाम लेगा फैजल, टेंशन मत लो एकदम। एक दिन मैं ऐसा करूंगा कि दो ढाई घंटे के लिए लाइव हो जाऊंगा और आप जितने बच्चे आएंगे सबका नाम लूंगा मैं उस दिन। ये ठीक रहेगा? उस दिन केवल एक ही काम करेंगे कि लाइव आएंगे और सबका नाम लेंगे बारी बारी से, सब लोग एक दूसरे का नाम सुनेंगे भाई, मजा आएगा कसम से। बहुत ही प्यारी कक्षा होगी, उस पर आप लोग के माध्यम से व्यूज आएंगे दो तीन मिलियन व्यूज कि क्या नाम लिया है सर ने, गजब। ठीक है, अब देखो प्यारे, रीति काल के प्रमुख अलंकार निरूपक ग्रंथ और आचार्य के युग्मों में से बेमेल बताइए। जो एक तो सेट नहीं है उसके बारे में बताइए। रचनाकार याद करना पड़ेगा बेटा, इसके लिए कोई ट्रिक टुराकी काम करती नहीं है, टिरी कुरी कोनो काम नहीं करेगी। और यहाँ पे प्यारे क्या हो जाएगा, कविकुल कंठाभरण मतिराम की नहीं। कविकुल कंठाभरण किसका है? दुल्हा की रचना है, दुल्हा, दुल्हा की रचना है, दुल्हा। अगला देखिए इकहत्तर नंबर, राष्ट्र कवि मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित काव्य ग्रंथों का सही कालक्रम किस विकल्प में है? किस विकल्प में है? भारत भारती, झंकार, सकेत और यहाँ पर देखो चौथा विकल्प भी गायब कर दिया गया है। गजब गुरु, कौन रहा है टाइपिस्ट हो, चौथा विकल्प गायब कर दे है। ये भारत भारती, झंकार, साकेत और यशोधरा, आप तीन ही विकल्प में एक सही उत्तर चुन लीजिए। पहला वाला ही सही है, उसी को सही मान लिया जाए। सी कहाँ से बता रहे हो जी रवि? अभी तुम्हें उड़ा देंगे। सी उड़ाओ, सी उड़ाओ, हैं, सी उड़ा रहे हैं। अब देखिए यहाँ 1912 में जो है भारत भारती आई है, 1929 में झंकार आया है, उन्नीस सौ उनतीस में झंकार, 31 में साकेत, और यशोधरा का जो समय बताया जाता है, यशोधरा का समय 32 बताया जाता है, 1932 में यशोधरा। तो कुल मिलाकर के जो पूरे समय है वो आपको बहुत रटने की जरूरत नहीं है, एक आध सवाल इस तरह का आएगा, बहुत बड़ा सवाल नहीं पूछता इसमें आपसे। ये सब यूजीसी नेट स्तर पे सवाल चले जाते हैं, तब अगर मान लीजिए कायदे से पूछ भी लिया ना तो कर नहीं पाओगे, समझे? ये तो एकदम निपटारा ही हो जाएगा फिर, है कि नहीं? हाँ चलिए अब देखिए, छायावादी कवि सुमित्रा नंदन पंत की कौन सी काव्य रचना भारतीय ज्ञानपीठ से सम्मानित है? छायावादी है और पंत जी का नाम लिया जा रहा है। हमने आपको छायावाद के चार प्रमुख स्तंभों का बताया था नाम, है ना? छायावाद के चार प्रमुख स्तंभों का नाम बताया था। किसका किसका नाम बताया था? प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी वर्मा। ठीक है, चार लोगों का नाम बताया था, प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी वर्मा। तो ये चारों जो है छायावादी कब के कवि हैं। और यहाँ पर जो है आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो नाम आता है वो चिदम्बरा का नाम आता है। चिदम्बरा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजित किया गया था इनको। चिदम्बरा के लिए 1968 में इसके लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजित किया गया था। 1968 ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजित किया गया था। ठीक है ना। चलिए, व्यास सम्मान से सम्मानित उपन्यास न भूतो न भविष्यति के लेखक कौन है? न भूतो न भविष्यति। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया आप लोग बने हुए हैं, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आ रहा है। संख्या 1000 पार करा दो प्यारे, नहीं फिर बहुत कूटे जाओगे, याद रखना, है कि नहीं? हाँ, इत्र की नगरी कन्नौज, अच्छा बहुत बढ़िया, क्या नाम रखा है, इत्र की नगरी है, गजब। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखो प्यारे क्या कह रहा है, न भूतो न भविष्यति। न भूतो न भविष्यति जानते हो नरेंद्र कोहली की रचना है। नरेंद्र कोहली जो है वो उपन्यास के बहुत प्रमुख हस्ताक्षरों में गिने जाते हैं, तो नरेंद्र कोहली की रचनाएं आपको याद रखना पड़ेगा। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कहानीकार मुंशी प्रेमचंद्र, कौन सी कहानीकार मुंशी प्रेमचंद जी की रचना नहीं है? तो कौन मुंशी प्रेमचंद जी की रचना नहीं है? कह रहे हैं नमक का दरोगा प्रेमचंद जी की है, पूस की रात प्रेमचंद जी की है, शतरंज के खिलाड़ी प्रेमचंद जी की है। उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी की रचना है।
अगला देखो प्यारे पचहत्तर नंबर, किसी भी समाज में परिणाम के नए रक्त का संचार युवा पीढ़ी के द्वारा होता है। युवा पीढ़ी के पास अपने नए सपने होते हैं, उनका शारीरिक और मानसिक बल नया कर सकने में सक्षम होता है। उनका मानस नए की ओर स्वभावता उन्मुख होता है। युवा लोग ही नई नई तकनीकों का विकास करते हैं, अपनाते हैं और इस प्रकार उत्पादन के ढांचे खड़े करते हैं। दरअसल जो समाज अपने नवयुवकों को नया करने का समुचित अवसर प्रदान करता है, उस समाज में तेजी से विकास होता है। जिस समाज में युवा वर्ग असंतुष्ट रहता है, वहाँ युवा और पुरानी पीढ़ी के बीच टकराव पैदा होता है, नेतृत्व को लेकर विभ्रम फैलता है, विकास घट जाता है। भारतीय समाज में युवा वर्ग का असंतोष व्यापक स्तर पर देखा जा सकता है। घर परिवारों से लेकर विद्यालयों, विश्वविद्यालयों तक, दफ्तरों, कारखानों और राजनीति के गलियारों तक युवा वर्ग गहरे बेचैन है। गद्यांश का शीर्षक बताइए। गद्यांश का शीर्षक है असंतुष्ट युवा वर्ग। कह रहे हैं नेतृत्व को लेकर भ्रम कब फैलता है? नेतृत्व को लेकर के भ्रम फैलता है जब युवा वर्ग असंतुष्ट होता है। आगल देखिएगा, उन्मुख शब्दों के लिए उचित विलोम बता दीजिए। उन्मुख के लिए विमुख अभी हम लोग आगे किए हैं, उन्मुख का विलोम विमुख हो जाएगा। अठहत्तर के लिए पूछ रहा है, उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है। ऐसा शब्द बताइए जो किसी उपसर्ग से निर्मित नहीं है। उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है प्यारे, बताओ। टकराहट, टकराहट किसी उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है। अगला देखिएगा 79 क्या कह रहा है, शुद्ध वाक्य बताइए। युवा पीढ़ी के पास अपने नए सपने होते हैं, वह तकनीकों का विकास करता है, युवा वर्ग असंतुष्ट रहती है और विकास में घट जाता है। बताइए।
बताओ प्यारे, क्या आंसर होने वाला है? शुद्ध वाक्य बताइए। युवा पीढ़ी के पास अपने नए सपने होते हैं, वह तकनीकों का विकास करते हैं, युवा वर्ग असंतुष्ट रहती है, रहता है होगा, रहती है नहीं, यहाँ पर एक गलती है, रहता है रहती है को लेकर के बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है बच्चों के बीच में। तो भैया यहाँ रहती है नहीं, रहता है, सपने होते हैं आ, जो है शुद्ध है, ठीक है। तो यहाँ A for Allahabad is the right answer. शुद्ध पूछ रहा था ना, विकास करता है, बाकी सब जगह पर लिंग संबंधी दोष था, करते हैं, करता है, करती है, करते हैं, इस तरह से। तो निम्नलिखित में से किस विकल्प में वाक्यांश और उससे संबंधित शब्द अशुद्ध है? वाक्यांश और उससे संबंधित शब्द अशुद्ध है। देखिए अब यहां पर क्या हो जाएगा प्यारे, निम्नलिखित में से किस विकल्प में वाक्यांश और उससे संबंधित शब्द अशुद्ध है? जो अपना ही हित सोचता है स्वार्थी, पसीने से उत्पन्न स्थलचर नहीं, पसीने से उत्पन्न है तो उसको स्वेदज कहा जाता है। इक्यासी, आप मरे बिना, आप मरे बिन स्वर्ग न जावें, लोकोक्ति का भावार्थ बताइए। अपने हाथ से किया गया कार्य ही अच्छा, विरक्त मनुष्य किसी वस्तु की परवाह नहीं करता, बिना अपने कार्य ठीक नहीं होता, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए जल्दी से बताओ प्यारे। बिना अपने कार्य ठीक नहीं होता, ठीक है ना। अगला, और बात खोटी सही बात रोटी, इस लोकोक्ति का भावार्थ बताइए। इस लोकोक्ति का भावार्थ बताइए, क्या हो जाएगा प्यारे, बताइए लोकोक्ति का भावार्थ बताइए। कह रहे हैं और बात खोटी सही बात रोटी, इस लोकोक्ति का भावार्थ बता दीजिए। बयासी नंबर सवाल। हाँ, भोजन व्यवस्था का प्रश्न ही सबसे महत्वपूर्ण है। आंखें लड़ाना मुहावरे का उचित अर्थ बता दीजिए। प्रेम करना, धमकाना, सचेत होना, उपयुक्त में से कोई नहीं।
आंखें लड़ाना मतलब प्रेम करना, जैसे आंखें चार होना, आंखें लड़ाना तो प्रेम करना, समझ गए। आंखें दिखाना तो मतलब धमकाना। और सचेत रहने का मतलब क्या होता है? आंखें खोलना। चौरासी, आंखें बिछाना मुहावरे का उचित अर्थ बताइए। बताओ प्यारे, आंखें बिछाना मुहावरे का उचित अर्थ बता दीजिए। आंखें बिछाना, तो आंखें बिछाना क्या मतलब हो जाएगा यहाँ पर, उचित अर्थ क्या होने वाला है? हैं, आंखें बिछाना, आंखें बिछाने का उचित अर्थ क्या हो जाएगा? प्रेम से स्वागत करना, है ना। हाँ, अगला देखिएगा, मेरे घर के सामने वाला मकान आज गिर गया, इसमें कौन सा पदबंध है? कौन सा पदबंध है? जल्दी से आंसर करिएगा। यहाँ पर संज्ञा के विषय में यदि बात की जाती है तो संज्ञा पदबंध होता है, तो C for Chandigarh is the right answer. अगला देखिएगा, अर्पित सेब खाता है, वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो खाना क्रिया है, क्या खाता है? सेब खाता है, कर्मवाच्य है। कर्मवाच्य कहाँ है? ए नंबर पर है, दोनों आराम से। A for Allahabad is the right answer. सत्तासी देखो, गुंजन हस्ती है, इसमें कौन सा कारक है? गुंजन हस्ती है, इसमें कौन सा कारक है? बताओ प्यारे जल्दी जल्दी। गुंजन हस्ती है में कौन सा कारक है? हंसना क्रिया है और कोई कारक चिन्ह नहीं लगा है, लेकिन ये कर कौन रहा है? कर्ता। तो यहाँ पर कौन सा कारक हो जाना चाहिए? कर्ता कारक हो जाना चाहिए। अट्ठासी, भाववाचक संज्ञा नहीं है, नहीं का उत्तर दीजिए, जो भाववाचक नहीं है। क्या कह रहा है? हंसी, कुलीनता, धीरता, अनुकूलता, जहां पर भी ता लग जाता है वो भाववाचक संज्ञा बन जाती है। हंसी भाववाचक संज्ञा नहीं है, ठीक है। हंसी को देख सकते हैं, कोई भी हंस रहा होता है तो हम उसको देख सकते हैं। और भाववाचक संज्ञा का मतलब जिसको नहीं देखा जा सकता, मैंने आपको कई बार बताया है कि जो अदृश्य संज्ञाएं होती हैं वो देखी नहीं जा सकती हैं, जैसे हंसी को देख नहीं सकते हैं, ये अदृश्य संज्ञा है एक प्रकार की। नवासी, आप देश की एकता के सूत्रधार हैं, इसमें सर्वनाम बताइए। देश की एकता के सूत्रधार हैं, सर्वनाम बताइए।
आप देश की एकता के सूत्रधार हैं, बताइए। प्रयुक्त सर्वनाम बताइए। निजवाचक, पुरुषवाचक, संबंधवाचक या निश्चयवाचक। यहाँ पुरुषवाचक का प्रयोग किया गया है क्योंकि जो आप है वो किसी के लिए कहा गया है। तो नवासी नंबर जो है वो किस बात का बोध कराता है? पुरुषवाचक का बोध कराता है। पुरुषवाचक जो आप है ये जो है सम्मान सूचक सर्वनाम होता है। नब्बे कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से संज्ञा से बना विशेषण शब्द नहीं है। ऐसा शब्द जो विशेषण से ना बना हो। ग्रामीण, कागजी, कमाऊ, किताबी। किताब से किताबी, कमाऊ। कमाऊ एक मूल शब्द है वैसे, कमाऊ शब्द एक मूल शब्द है, खुदई। तो कमाऊ जो है ना वो किसी विशेषण से नहीं बना है, कमा से बना है कमाऊ, है ना। इक्यानवे नंबर देखिएगा, कह रहा है कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त हुआ है। स्त्रीलिंग में प्रयुक्त हुए शब्द के बारे में बता दीजिए जो स्त्रीलिंग में प्रयुक्त हुआ है। स्त्रीलिंग में प्रयुक्त हुआ है आचार्य, हंस, पंडित और ऋतु। किसमें प्रयुक्त हुआ है प्यारे? तो देखिएगा ऋतु शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है क्या? बाकी सब पुल्लिंग है। बानवे, एक वचन शब्द है, एक वचन शब्द है, एक वचन शब्द के बारे में बताओ भाई। बानवे नंबर सवाल, स्टील एक वचन है और द्रव्यवाचक संज्ञा है। अगला, आंगन में चारपाई बिछा दो, कारक बताइए। आंगन में चारपाई बिछा दो, कारक बताइए। संबंध है, अधिकरण है, कर्ता कर्म है। आंगन में तो अधिकरण में पय पर, जो क्रिया का आधार बताए वो में पय पर, वो अधिकरण। अधिकरण कहाँ है? बी में है, तो यहाँ अधिकरण हो जाएगा। कौन सा कारक है? अधिकरण कारक है। B for Bombay is the right answer. चौरानवे देखो, मुझे मात्र दस दिन का समय चाहिए, तो इसमें निपात बताइए। निपात जानते हैं ना, जिस पर लिंग वचन कारक काल का प्रभाव नहीं पड़ता।
इन सब के प्रभाव से शून्य होता है तो ये जो है निपात कहलाता है। अरे जो परिवर्तित भी नहीं होता तो इसके लिए मात्र शब्द का प्रयोग किया जाएगा, बाकी सब पर प्रभाव पड़ेगा लेकिन मात्र पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हेमा घर में काम करती है, काम करती होगी, होगा होगी होगे, ये धातु में होगा होगी होंगे लग जाए तो ये क्या करता है, काल का बोध कराता है। सामान्य है, अपूर्ण है, संभाव्य है, संदिग्ध है। बताइए। हेमा घर में काम करती होगी, इसमें कौन सा काल है? तो पंचानवे नंबर सवाल का आंसर बता रहे हैं संदिग्ध वर्तमान, ठीक बता रहे हैं, संदिग्ध वर्तमान हो जाएगा। करती होगी है ना, अभी वर्तमान में कार्य करना जारी है इसलिए वर्तमान, और पता नहीं है कि कर रही है कि खत्म कर चुकी है, करती होगी इसलिए संदिग्ध। छियानवे, देशज नहीं है, देशज नहीं है, बताइए। कब्जा, खुरपा, घेवर, कंजड़, देशज नहीं है। कब्जा शब्द जो है ये देशज शब्द नहीं है, विदेशी भाषा का शब्द है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि विदेशी है तो किस विदेशी भाषा का शब्द है। अगला देखिएगा, विलोम अशुद्ध है उसके बारे में बताना है, कौन सा युग्म अशुद्ध है, किस विकल्प में अशुद्ध विलोम का प्रयोग किया गया है। उर्वरा, वंद्या, उषा, अस्त, अतिवृष्टि, अनावृष्टि, नेकी, बदी। किस विकल्प में विलोम युग्म अशुद्ध है बताओ प्यारे।
सत्तानवे नंबर सवाल का उत्तर बताइएगा क्या हो जाएगा? ऊषा का अस्त हो जाएगा, ऊषा का संध्या होता है प्यारे, जैसे ऊषा काल होता है, ऊषा का संध्या हो जाएगा, अस्त नहीं होगा। अगला देखिएगा, कुहुकिनी किसका पर्यायवाची है? कुहुकिनी कोयल का पर्यायवाची है। कोयल कू कू करता है ना, तो कोयल का है। निन्यानवे देखिए, व्यंजन शब्द का अर्थ है पकवान, तो व्यंजन शब्द का अर्थ क्या होगा? व्यंजन का एक अर्थ पकवान होता है, तो जो बिना बिंदी वाला व्यंजन है उसका क्या अर्थ होगा? व्यंजन माने पंखा भी होता है, डोला बेना डोलाने वाला जो होता है ना वो पंखा। अगला देखिए, अपि उपसर्ग का अर्थ क्या है? अपि उपसर्ग किन अर्थों में प्रयुक्त होता है? अपि यानी भी, इसमें भी, और ये भी शब्द कैसा शब्द है? भी एक निपात शब्द है, जिस पर अभी मैंने आपको बताया कि लिंग का, वचन का, कारक का, काल का प्रभाव नहीं दिखता। अगला देखिए 101 कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कर्तृवाच्य तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है। कर्तृवाच्य तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है, कौन सा कर्तृवाच्य तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है? कौन सा कर्तृवाच्य तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है? बताओ प्यारे, कौन सा कर्तृवाच्य तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है? पुजारी, पुजारी जो है वो तद्धित प्रत्यय का उदाहरण हो जाएगा। निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द बताइए। पुनरुत्थान, दुरावस्था, सदस्य, संसद सदस्य, लघुत्तर। लघुत्तर कल मैंने आप लोगों को विशेषण की अवस्था बताई थी, तो उसमें उत्तरावस्था है, ये ये उत्तरावस्था है। अब आपको बताना है शुद्ध, तो दुर्वस्था शब्द होता है, दुरावस्था कोई शब्द नहीं होता है। दुर्वस्था शब्द उचित है, दुरावस्था कोई शब्द नहीं होता। और दुरावस्था है तो यहां पर पूछ रहा है कि शुद्ध बताइए ना, संसद सदस्य शुद्ध है, क्योंकि यहां दुर्वस्था हो जाएगा, दुर्वस्था क्या हो जाएगा? दुर्वस्था। पुनरुत्थान हो जाएगा, पुनरुत्थान, पुनर् पुनरुत्थान। और यहाँ लघुत्तर हो जाएगा जिसमें बीच से लाइन हटा दी जाएगी। 103 का आंसर करिएगा, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, चार विकल्प है। सवाल नंबर लिख के बताइए ताकि मैं महसूस कर पाऊं कि आप क्या उत्तर कर रहे हैं। जैसे सवाल नंबर 103 है ना, तो आप 103 मत लिखिए, आप 3 लिखिए बस। सेवाएंगे एक बात बताओ भैया, ये जब उत्तर प्रदेश पुलिस सेवा भर्ती बोर्ड है तो जयपुर से कोई कैसे हो सकता है मूर्ख आदमी है? जयपुर से होगा तो राजस्थान में पुलिस बनेगा ना। ये उत्तर प्रदेश सेवा के लिए भर्ती हो रही है ना, तो वहां केवल 10% ही सीट मिलेगी उस बच्चे को, और वहां इससे ज्यादा एसआई की भर्तियां हैं। वो यहां जबरदस्ती अपने अपनी लंका लगवाने क्यों आएगा मूर्ख आदमी है? समझते नहीं हो कोई बात। राज्य स्तरीय परीक्षा है, क्या ही करोगे तुम लोग जीवन में भाई, हैं? अब देखो, अशुद्ध वाक्य का चयन करिए। विजय गांव में, गांव से दूध लाकर शहर में बेचता है, बहुत अच्छा करता है, धंधा बढ़िया है भाई। हरीश ने चेक चेक बजाकर बैंक से राशि ले ली। घुड़सवारी सीखते हुए बच्चा घोड़े से गिर गया और घर से अत्यंत दुखी होकर राजेश वहां से चला गया। बहुत अच्छे, बहुत सुंदर। बताओ जल्दी जल्दी से आंसर बताओ। बहुत अच्छे प्यारे, जल्दी जल्दी से उत्तर बताओ। यहाँ पर क्या होने वाला है, कौन सा गलत सही है? 103 नंबर सवाल का उत्तर बताइएगा फटाफट से, क्या हो जाएगा? घर से अत्यंत दुखी होकर राजेश वहां से चला गया, ये अशुद्ध है। घर से दुखी होकर राजेश चला गया, घर से अत्यंत दुखी होकर राजेश चला गया, वहां चला गया नहीं, ये वहां गलत है, हटा दीजिएगा। करुण स्वर चिल्लाना, इसके लिए एक शब्द बताइए। करुण स्वर में चिल्लाना, इसके लिए एक शब्द बता दीजिए। करुण स्वर में चिल्लाना, प्यारे बताओ, करुण स्वर चिल्लाना।
चीत्कार होता है, करुण स्वर में चिल्लाना चीत्कार होता है। 105 नंबर संधि बता दीजिए, एतत् मुरारी, एतन मुरारी में संधि बता दो प्यारे, एतन मुरारी संधि बढ़ा दो, बताओ एतन मुरारी संधि कौन सी पड़ रही है? तो एतन मुरारी में व्यंजन संधि पड़ रही है त थ द ध न, यानी कि पहले तीसरे पहले पांचवें में पढ़ने वाला नियम पढ़ाए थे। 106 देखो, निशब्द में कौन सी संधि है? अरे सीधा पता चल रहा है कि विसर्ग संधि है, बिंदी लग गई तो विसर्ग हो गई। रोग का घर खांसी, झगड़े का घर हासी, इस लोकोक्ति का भावार्थ बताओ प्यारे, जल्दी से बताओ। यहाँ 107 नंबर के लिए क्या सवाल का उत्तर क्या होने वाला है? क्या हो जाएगा? हंसी मजाक झगड़े कारण बन जाता है कभी कभी, हंसी मजाक कभी कभी झगड़े का कारण बन जाता है। वैदिकी हिंसा हिंसा <coughs> वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती, इस नाटक के रचनाकार कौन है? तो Bharatendu Harishchandra, D is the right answer. Next देखिएगा, चिता के फूल कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है? चिता के फूल कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है? चिता के फूल 109 नंबर का उत्तर करिएगा। चिता के फूल राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है प्यारे। किसकी? राम वृक्ष बेनीपुरी की। उतरी नहाए जमुनी जल, और उतर नहाए जमुनी जल जो शरीर सम श्याम। अब इसमें सम देख के उछल मत पड़ना कि सासी से सम आ गया तो उपमा होगा ना प्यारे, यहाँ पर उल्टा किया गया है। उपमा का उल्टा प्रतीप अलंकार अभी आपको स्टार्टिंग में बताए थे, तो यहाँ प्रतीप अलंकार हो जाएगा क्योंकि उपमेय में उपमान नहीं, उपमान में उपमेय की तुलना हो रही है। ठीक है, यहाँ पर जमुन जल जो शरीर समश्याम, हाँ भगवान श्री कृष्ण के समान बताया जा रहा है जमुना के जल को, है ना, जबकि भगवान श्री कृष्ण ज्यादा श्रेष्ठ हैं, उसके आधार पर यहाँ प्रतीप है। परी प्रेम नदलाल के मोहिन भावत जोग, मधुप राज पद पाई के भीखन मांगत लोग। इसमें कौन सा अलंकार है?
बताओ प्यारे जल्दी जल्दी। 111 दृष्टांत अलंकार है प्यारे, इसमें कौन सा अलंकार है? दृष्टांत अलंकार है। आकृति या रूप के आधार पर हिंदी वर्ग में किस संवेग में आती, किसमें आती है? संयोगात्मक, वियोगात्मक, विश्लिष्ट, संश्लिष्ट, किसके अंतर्गत बताओ? आकृति या रूप के आधार पर 112 में वियोगात्मक या विश्लिष्ट है प्यारे, वियोगात्मक या विश्लिष्ट है। उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग किस शब्द में हुआ है? पतझड़, पतझड़ में इसका प्रयोग हुआ है। यहां पर उत्क्षिप्त अडा और अढ़ा ये उत्क्षिप्त होते हैं, कल ही बताए थे। 114 कौन सा स्वर तत्सम तद्भव जोड़ा नहीं है? आभीर, अहीर, चटिका, चिड़िया, वामन, बौना, प्रस्विन, परसो। परसों का परस्वा हो जाता है। और प्रस्विन के लिए क्या इस्तेमाल कर दिया जाएगा? तो प्रस्विन पसीने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पसीना, प्रस्विन पसीना। तो D for Delhi is the right answer. Next देखो प्यारे 115 किस विकल्प में सभी शब्द अग्नि के पर्याय हैं? कृषाणु, हुतासन, पावक, अनिल, अरुण, अमी, ज्वाला, कांतार। जल्दी बताओ। देखो प्यारे, कल भी आप लोगों का दोपहर एक बजे से आप लोगों का मैराथन होगा, कल भी एक बजे से मैराथन होगा इसी प्रकार से, कल भी आप लोगों का एक बजे से मैराथन होगा इसी प्रकार से। और प्यारे सुनो, परसों सुबह सात बजे से सोलह तारीख को अध्यायवार लेकर के आऊंगा, चैप्टर वाइज, और उसमें हम लोग गर्दा उड़ा देंगे गुरु। अग्नि पर्याय बताओ प्यारे। 115 ए कृषाण हुतासन। 116 गुरु का विपरीतार्थी लघु। 117 अनेकार्थक शब्द अब्ज, अब्ज यानी जन्म लेने वाला ना, अब्ज माने बादल, अब्ज माने बादल। कौन सा नहीं है? अब्ज के लिए कौन सा अर्थ नहीं इस्तेमाल किया जाएगा प्यारे, जल्दी से बताओ। अब्ज के लिए सुधा का प्रयोग नहीं करेंगे, अब्ज के लिए इसके लिए अमीय का प्रयोग करते हैं। अमीय मतलब क्या हो जाता है? अमीय का अर्थ होता है प्यारे यहाँ पर क्या, यहाँ पर सुधा से है, सोम से है, अमृत से है। एक बार कही बात को बार बार दोहराने के लिए पिष्ट पेषण का प्रयोग किया जाता है, पिष्ट पेषण का प्रयोग किया जाता है। जानते हैं पिष्ट पेषण का प्रयोग किया जाता है एक बार कही बात को बार बार दोहराने के लिए। क्यों? पिष्ट पेषण, जैसे पेषण का पिष्ट मतलब पिसान, आटा, जैसे गेहूं को एक बार पीसने के बाद, आटा बनने के बाद पुनः महीन करने के लिए पीसा जाता है, उसी प्रकार इसका लक्षणार्थ अर्थ है कि एक बार कही बात को बार बार दोहराया जाता है। उसी तरह दुराभिसंधि, तो किसी गलत काम को की करने के लिए की गई जो मुग्ध मंत्रणा होती है उसको दुराभिसंधि कहते हैं। ठीक है, निर्निमेष जिसे ना बुलाया गया हो। अगला देखो, शब्द युग्म तरणी तरणी का अर्थ कैसे निकालेंगे बताइए विकल्प में क्या हो जाएगा। 119, 119 बताओ प्यारे जल्दी, क्या हो जाएगा। सूर्य और नाव, सूर्य सुता भी कहते हैं ना तरणी, और तरणी, तरणी मतलब नाव पार कराने वाली। इनमें से व्याकरण की दृष्टि से कौन सा अशुद्ध है? व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध कौन है 120 में? वह अपनी बात का स्पष्टीकरण करने के लिए तैयार है। स्पष्टीकरण नहीं किया जाता है, स्पष्टीकरण देने के लिए। स्पष्टीकरण किया नहीं जाता, स्पष्टीकरण दिया जाता है, है ना। स्पष्टीकरण के लिए तैयार है, तो आप देने के लिए भी ना करिए, स्पष्टीकरण के लिए। वह अपनी बात के स्पष्टीकरण हेतु तैयार है, बस सही हो जाएगा। सभी शब्द पुल्लिंग हैं, बताओ प्यारे किस विकल्प में सभी पुल्लिंग हैं? सभी पुल्लिंग बताओ। अमरबेल और चावल पुल्लिंग हैं। अगला देखो 123, अधिकरण कारक बताइए। अधिकरण के साथ में पय पर लगता है, अधिकरण में पय पर। आपके कितनी लड़कियां हैं क्वेश्चन मार्क। गरीबों के निमित्त धन इकट्ठा करो। घोड़ा मैदान में चर रहा है, उसे दूरभाष द्वारा सूचना प्राप्त हुई। बताओ प्यारे 123 नंबर सवाल का उत्तर क्या हो जाएगा? ए बी सी डी, तो सी हो जाएगा आंसर ना। घोड़ा मैदान में चल रहा है, सी है। अधिकरण में पय पर है कि नहीं है? हाँ देखो अगला देखो 124 क्या कहता है, वाक्य में अनिश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है। बच्चों ने कुछ नहीं लिया, मैं ये मेरे हथियार हैं, मैं अपना काम स्वयं करता हूँ, जैसा करोगे वैसा भरोगे। अनिश्चयवाचक है ना, तो अनिश्चयवाचक में कुछ का इस्तेमाल होता है, कुछ और कोई। मार दो आंसर गच्च से, एकदम सही हो जाएगा। ये कौन है सी बता रहा है विवाह, बहुत पीटी जाओगी, समझी? यहाँ ये है, कह रहे हैं अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाए हैं, कुछ और कोई का इस्तेमाल होता है निश्चयवाचक। पढ़ाई लगाओ बुद्धि एकदम यहाँ पढ़ाई में, समझ में आया कि नहीं? कौन सा शब्द विशेषण नहीं है, कौन सा शब्द विशेषण नहीं है प्यारे, बताओ। हाँ तनु डांस क्लास जाना है, बहुत सही। यहाँ ऐसा ही बनत, यहाँ एक जगह डांस क्लास जाई, अरे ऐसा कलाकारी आए ना। देखो यहाँ कौन सा विशेषण नहीं है, बताओ जल्दी जल्दी से आंसर बताओ, क्या होने वाला आंसर 125 का? भाईचारा, भाईचारा, भाईचारा विशेषण नहीं है। 126 देखो, संयुक्त क्रिया का उदाहरण कौन सा है? जिसमें संयुक्त क्रिया का मतलब जानते हो ना, दो क्रियाएं एक साथ इस्तेमाल होती हैं तो उसको संयुक्त क्रिया कहते हैं। हाँ प्यारे, या तो उत्तर प्रदेश पुलिस सेवा में चले जाओ और या तो नाच गाना सीख लो, दो में से एक ही चीज किया करो, समझे? कृष्णा, मैं प्रयागराज से हूं और मैं प्रयागराज का ही रहने वाला हूं और यहीं पड़ा रहता हूं, ठीक है। अब देखो अगला, निम्नलिखित में से संयुक्त क्रिया का उदाहरण बताइए। मोहन पानी भरता है, उसने अपने मित्र से पत्र लिखवाया, रमा ने रीना को पुस्तक दी, वह घर जाना चाहती है। बताओ प्यारे, 126, 126 का डी, वह घर जाना चाहती है, संयुक्त क्रिया है। 127, संदिग्ध भूतकाल बताइए, संदिग्ध भूतकाल बताइए जल्दी से, संदिग्ध भूतकाल बताओ प्यारे। संदिग्ध का मतलब होता है कोई चीज हुआ है कि नहीं हुआ है, हमें इस बात का भान नहीं है, और जब हमें पता ही नहीं है और काम कब हो रहा है, भूतकाल में, समझ गए, कब हो रहा है, भूतकाल में, मतलब बीते हुए समय में। तो उसके आधार पर 127 का उत्तर बताइएगा क्या हो जाएगा, शायद तुमने मेरा खेत देखा होगा। और 128 देखो, इनमें से किस वाक्य में कर्मवाच्य का प्रयोग हुआ है प्यारे, कर्मवाच्य बताओ। बस 2-3 मिनट और उसके बाद हमारी मुलाकात, ध्यान रखो, ध्यान से सुनो, कल फिर से 1 बजे हम लोग शुरू होंगे।
एक बजे कल फिर से हम लोग शुरू होंगे और परसों तो सुबेरे सात ही बजे से शुरू हो जाएंगे। और गुरु ये जान लो, इतना मैराथन करने के बाद यूपीपी पार। इस बार वर्दी मिल के रहेगी गुरु, समझ लो। सब लोग एक एक थाने पर तैनात हो जाना। मैं अगर भविष्य में कोई भी कांड करूंगा तो तुरंत पहचान लेना कि अच्छा ये वही गुरु जी हैं जो पढ़ाए थे, और हमारी मदद करना ये वादा करो, समझ जाओ एकदम, समझे नहीं? हाँ, इसमें से किस वाक्य में कर्मवाच्य का प्रयोग हुआ है बताइए, जल्दी से उत्तर करिए, क्या हो जाएगा। 128 नंबर सवाल के लिए सी आंसर एकदम सही है, मोहन द्वारा, क्योंकि कर्मवाच्य है ना, द्वारा किया जाएगा। एक सौ उनतीस, भूकंप के बाद प्रलय का दृश्य था, कौन सा अव्यय है? कौन सा अव्यय है बताइए? भूकंप के बाद प्रलय का दृश्य था, एक सौ उनतीस नंबर सवाल है, कह रहे हैं संबंध बोधक था सर। और अंतिम प्रश्न आज की कक्षा का, नि उपसर्ग से बना शब्द कौन सा नहीं है? नि उपसर्ग से बना शब्द कौन सा नहीं है? तो निरीक्षक शब्द जो है वो नि उपसर्ग से बना नहीं है, मूल शब्द है प्यारे। एक आपको होमवर्क दे रहा हूं, ध्यान से सुनिए, एक आपको होमवर्क दे रहा हूं, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। ये आपका गृह कार्य है प्यारे, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। कहां पर? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा इस प्रश्न का उत्तर, और जरूर अपने प्यारे भाई के लिए दो शब्द लिखिएगा कि क्लास कैसी लगी। कल मैं पुनः एक बजे उपस्थित होऊंगा, तो एक बजे अपनी उपस्थिति जरूर दर्ज करवाइएगा। बैटरी चार्ज रखिएगा। दाल भात चोखा वाली क्लास में आपका स्वागत है। तो आज के लिए इतना ही प्यारे बच्चों। आपका स्कोर 130 में कितना रहा जरूर बताइएगा कि 130 में कितना नंबर आप पा रहे हैं, ठीक है। चलिए तब तक के लिए आपके भाई विवेक पांडे का नमस्कार, स्वागत, अभिनंदन, शुभ रात्रि, सब बखैर, जय हिंद, जय हिंदी।